ओके, चलिए दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज की इस वीडियो के अंतर्गत और मैं आपका एजुकेटर DK gupta. तो जैसे कि दोस्तों आप सभी बच्चों को मैंने बोला था कि संडे के दिन जो है मैं आप सभी बच्चों के लिए जो ctet में आपके 2021 और 22 और 22 और 23 में जो क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं किससे रिलेटेड, तो वो दोस्तों आपके चाहे मैप से रिलेटेड हो, चाहे वो Train से रिलेटेड क्वेश्चन हो, चाहे वो डिस्टेंस या डायरेक्शन से रिलेटेड क्वेश्चन हो, वो सारे के सारे क्वेश्चन करने का प्रयास करेंगे। लेकिन पहले उसके कंसेप्ट यानी कि बेसिक को समझेंगे, then उसके आपने जो एक्सप्लेनेशन होते हैं उनको समझेंगे, then फिर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की ओर चलेंगे ताकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में कैसे क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं उनके बारे में बात करेंगे। ठीक है, तो आज के जो लेक्चर है दोस्तों, आज की जो अपनी क्लास है उसमें जो है हम जो 2021 और 22 जिस जो कि पहली बार ctet का एग्जाम ऑनलाइन हुआ था 21 और 22 में, वो वाला में जो क्वेश्चन पूछे गए थे उनको करेंगे। ठीक है, और वैसे भी आप सभी बच्चों को पता है कि न्यूज तो गुड न्यूज सभी बच्चों को मिली गई होगी कि 2021-22 में पहली बार ऑनलाइन एग्जाम हुआ, 22-23 में दूसरी बार हुआ और दोबारा 23 में अब ऑफलाइन पर आ चुका है, जिसमें आप सभी बच्चों को पता है कि आपकी एग्जाम डेट कंफर्म कर दी गई है। क्या है एग्जाम डेट? तो वो है दोस्तों 20 अगस्त। तो जो जो बच्चा अपने ctet के लिए परेशान था, ctet के लिए थोड़ा सा कहीं ना कहीं बोल रहा था कि सर कैसे होगा, क्या होगा, बहुत एग्जाम नजदीक आ गया है, तो उन बच्चों को थोड़ी सी राहत मिली होगी, चलो ठीक है भाई एग्जाम थोड़ा सा दूर चला गया है। लेकिन अपने आप को अभी रिलैक्स मोड पर नहीं लाना है, अपने आप को तैयारी के मोड पर ही रखना है। ठीक है, भले ही एग्जाम जुलाई में ना होकर अब अगस्त में चला गया हो, लेकिन एग्जाम होगा। वो अच्छी बात है कि एग्जाम ऑफलाइन हो चुका है और ओएमआर बेस हो चुका है, जो कि पहले हुआ करता था। उसकी भी अपनी खामियां हैं, लेकिन बहुत ज्यादा जो गांव घर के लोग हैं, बच्चे हैं, उनके लिए पॉजिटिव वे है, उनके लिए पॉजिटिव खबर है। ठीक है, और वैसे भी ctet को पता था भाई इतने सारे पेपर हम कहाँ बना पाएंगे, क्योंकि लगभग लगभग 24 से 25 शिफ्ट में एग्जाम हुआ करते थे। 24 से 25 शिफ्ट का मतलब समझते हो, आने वाले 10 से 15 साल में जितने इनके पेपर होते ना, उतने इन्हें बेचारों को एक बार में करवाने पड़ते हैं। साल में 2 पेपर तो 12 साल में 24 पेपर, इनको एक ही बार में 24 पेपर करवाने पड़ जाते थे अलग अलग क्वेश्चन बनवाकर। तो इसलिए ये भी थोड़े से परेशान हो गए इस क्वेश्चन को देखते हुए, और क्वेश्चन छुपाए तो कहां तक छुपाए, क्वेश्चन भी नहीं छुप रहे थे इनसे। लेकिन खैर सारी बात अलग, जोक सपाट अलग, हमारे लिए अच्छी बात है भाई ऑफलाइन हो गया एग्जाम तो अब ऑफलाइन में ही देंगे, सही रहेगा। वो बच्चों के हाथ में पेपर आता है तो बच्चे आराम से उसको पढ़ सकते हैं, रीड कर सकते हैं, आराम से उसका क्या कर सकते हैं, जोन सा पेपर भरना चाहें, जोन सा पेपर करना चाहें वो कर सकते हैं। हैबिचुअल नहीं होते बच्चे कंप्यूटर से। ऑफलाइन है, चलो बढ़िया है। लेकिन आज का अपना मुद्दा ऑफलाइन नहीं है। आज का अपना मुद्दा क्या है, CTET में जो अब ऑनलाइन एग्जाम ना होकर ऑफलाइन एग्जाम होगा। ऑनलाइन एग्जाम में किस किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे गए थे 21 और 22 के। अब कई बच्चों के मन में क्वेश्चन उठ रहा होगा कि सर जब ऑफलाइन एग्जाम हुआ करते थे उनके क्वेश्चन भी पढ़ने पड़ेंगे। हाँ डियर, अब ऑफलाइन वापस एग्जाम आ चुका है तो इसलिए ऑफलाइन वाले पेपर भी पढ़ लेना, हल्की सी नजर डाल लेना। वैसे तो 2021, 22 और 22-23 का कर लोगे तो ऑफलाइन के ऑटोमेटिकली सारे के सारे क्वेश्चन वहां पर कवर हो जाएंगे। तो इसलिए पहले हम जो है 21 और 22 में जो मैप से रिलेटेड, ट्रेन से रिलेटेड एंड डायरेक्शन से रिलेटेड क्वेश्चन थे उनको कवर करेंगे। फिर उसके बाद अगली क्लास में इसकी एक और क्लास लूंगा मैं, जिसमें हम 22 और 23 वाले पेपर की करेंगे, तो दोनों के दोनों आपके तैयार हो जाएंगे, ठीक है। और साथ ही साथ में दोस्तों ये मैप, ट्रेन और डायरेक्शन अपने आप में ही बहुत बड़ा टॉपिक है। अगर अच्छी तरीके से मैं आपको समझाते हुए चलूंगा तो एक क्लास में पॉसिबल तो नहीं है, लेकिन जितना होगा हम उतना करने का प्रयास करेंगे। तो इसलिए दोस्तों ये आज कौन सी क्लास रहने वाली है आपकी, महामैराथन क्लास रहने वाली है। डेढ़ घंटा, दो घंटा, ढाई घंटे, तीन घंटे, साढ़े तीन घंटे, जब तक आपके मन में पढ़ने की इच्छा हो और मेरी पढ़ाने की क्षमता हो तब तक हम पढ़ेंगे, इन चीजों को कवर करने का प्रयास करेंगे। ओके, तो फिर देरी किस बात की, सभी के सभी बच्चे आ जाइए और नोटबुक निकाल लीजिए अपनी और लिख लीजिए आज का अपना टॉपिक, पर्यावरण अध्ययन के अंतर्गत मैप, ट्रेन एंड डायरेक्शन वाले टॉपिक। मैंने आपका भारत का मैप आपके सामने लगा दिया है। कौन सा स्टेट किस तरफ पड़ता है एक बार हम उस चीज को समझ लेंगे, ताकि आगे जाकर आपका इजीली सारी चीजों को आप लोग ग्रैब कर सको, समझ सको, ठीक है। तो थोड़ा सा सभी के सभी बच्चे धैर्य बनाए रखिएगा। पहले हम सभी के सभी स्टेट समझ लेते हैं कि कौन सा स्टेट कहाँ है, कौन सा स्टेट कहाँ नहीं, ठीक। चलिए, तो सबसे पहले हम स्टेट से शुरुआत करें। तो ये वाला स्टेट मुझे फटाफट बताइए कौन सा स्टेट से शुरुआत कर रहा हूं मैं। स्टेट भी आपको गिनवा दूंगा यहाँ पर कौन से कितने स्टेट है, ठीक है। चलिए सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं यहाँ से। तो सबसे पहले मुझे बच्चे आप लोग बताइए कौन सा स्टेट है, कौन सा बच्चा बताएगा ये वाला। मैं आपको कलर भी करता हुआ चलूंगा साथ ही साथ में, ताकि आपको सारी की सारी चीजें इजी समझ में आ सके, ठीक है। चलिए ये वाला स्टेट बताइए फटाफट, कौन सा बच्चा बताएगा। आप लोगों से ही पूछता चलूंगा, मैं बताऊंगा नहीं आप लोगों को, आप लोगों से ही पूछता चलूंगा ताकि आपकी प्रैक्टिस हो सके, एग्जाम में कुछ भी पूछा जा सके तो आपको उस चीज के बारे में पता हो। स्टेट के बारे में बात करिए, राज्यों के बारे में बात करिए, तो सबसे पहले मुझे बताइए कौन सा राज्य है, कौन सा बच्चा बताएगा, फटाफट बताइए कौन सा राज्य है दोस्तों, फटाफट बताओ दोस्तों। ये लोग बच्चों ने शुरू कर दिया पंजाब कहना, लद्दाख कहना, अरे तुम्हारी ऐसी की तैसी, नाम डुबोगे तुम मेरा। ये है हिमाचल प्रदेश, एचपी, हिमाचल प्रदेश। अब इसका एक प्रमुख शहर का नाम सुन लो, मनाली। मनाली वगैरह क्वेश्चन में पूछा जाता है ना, तो मनाली यहीं पर ही है। तो ये क्या है अपना हिमाचल प्रदेश। क्या है? हिमाचल प्रदेश। अब दोस्तों इसी के बगल में देखो, ये वाला बताओ फटाफट। अब उसी के बगल में मैंने एक और खींच दिया, फटाफट बताइए उसके बगल में कौन सा है। उसी के बगल में मैंने एक और खींच दिया है, इसको बताइए फटाफट, मैं कलर कर देता हूं। चलिए आप लोगों से ही क्वेश्चन पूछूंगा, मैं नहीं बताऊंगा। आज आप सभी बच्चों को स्टेट के नाम याद दिला ही दूंगा, कौन सा स्टेट किस दिशा में पड़ता है। ठीक है, चलिए फटाफट बताइए कौन सा है ये। चलिए सभी के सभी बच्चे कह रहे हैं ये है पंजाब। बिल्कुल दोस्तों, ये क्या है? ये है पंजाब। क्या है? पंजाब। ठीक है, दो स्टेट हो गए, नाम याद रखिएगा, नाम याद करते हुए चलिएगा, दो स्टेट हो गए। ठीक, अब इसी के बगल में ये वाला स्टेट बताइए मुझे कौन सा है, ये वाला, ये वाला बताइए कौन सा है। ये नाम आप लोग ही खुद ही बताओगे, मैं कुछ नहीं बताऊंगा किसी भी बच्चे को। जल्दी से बताइए कौन सा स्टेट ये वाला। बहुत अच्छे अच्छे यहाँ पर स्थान है, पर्यटक घूमने के लिए जाओगे बड़ा मजा आएगा। ठीक है, चलिए बताइए जल्दी से कौन सा स्टेट है ये, कौन सा स्टेट है, फटाफट बताइए दोस्तों। चलिए सभी के सभी बच्चे कह रहे हैं उत्तराखंड है। बिल्कुल दोस्तों, ये क्या है, हमारा इंडिया का यूके है। <laughs> इंडिया का क्या है, उत्तराखंड, यानी कि यूके। शॉर्ट फॉर्म में हम इंडिया का यूके बोल सकते हैं इसको, उत्तराखंड है ये इंडिया का। ठीक, अब इसी के थोड़ा सा नीचे आओगे यहाँ, इसी के थोड़ा सा नीचे आओगे यहाँ, ये बताइए कौन सा स्टेट है ये। इसी के थोड़ा सा नीचे आओगे तो बताइए कौन सा स्टेट है ये, फटाफट। ये वाला जल्दी से बताइए, फटाफट बताइए कौन सा स्टेट है, फटाफट बताइए दोस्तों। बिल्कुल दोस्तों, ये है आपका हरियाणा। क्या है दोस्तों ये? ये है आपका हरियाणा। क्या है? हरियाणा। ओके, इंपॉर्टेंट है, पूछा जाएगा आपसे तो आपको पता होना चाहिए। चलिए थोड़ा सा नीचे की तरफ आओगे तो कौन सा है ये वाला, ये वाला बताइए।
ये वाला स्टेट बताइए फटाफट, ये कौन सा है? ये तो सभी बच्चों को पता होना चाहिए, फटाफट बताइए। चलिए बिल्कुल दोस्तों, क्या है ये? तो ये हमारा उत्तर प्रदेश। क्या है? यूपी है। क्या है? यूपी। चलिए इसी के बगल में आते हैं, ये जल्दी से बताओ ये कौन सा है? ये फटाफट बताओ भाई, फोकट के नंबर मिलेंगे यहाँ पर, ध्यान रखिएगा दोस्तों। अगर राज्य याद रह गए ना तो कोई दिक्कत नहीं होगी, कौन सा राज्य कहाँ है कौन सा नहीं है। और साथ ही साथ मैं प्रमुख प्रमुख जो शहर है ना वो भी याद आपको दिलाते हुए चलूंगा, ताकि आपके एग्जाम में पूछा जाए प्रमुख शहर से तो आप लोग कंफ्यूज ना हो, ठीक है। जैसे कि राजस्थान का जो प्रमुख शहर है वो क्या है देखने को मिलता है, जयपुर वगैरह नाम सुना है ना आपने, तो कहाँ है वो? तो राजस्थान में ही है, प्रमुख है इसका, ठीक है। चलिए जल्दी से बताइए क्या है? बिल्कुल क्या है ये? तो ये है राजस्थान। क्या है? राजस्थान। प्रमुख शहर का नाम सुना है ना आपने, जयपुर वगैरह, हाँ यहीं पर ही है, ठीक। अब देखिए दोस्तों थोड़ा सा इसके नीचे इधर आइए, ये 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 वाला बताइए फटाफट, ये क्या है? ये ना, ये इसको तड़कता भड़कता कर देते हैं हम लाल रंग से, ताकि सबों में अलग ही दिखे। क्यों? क्योंकि भारत के बीचों बीच आता है, भारत का हृदय भी कहा जाता है इसको, ठीक है। चलिए बताइए क्या है ये फटाफट दोस्तों, कौन सा स्टेट है, कौन सा बच्चा मुझे बताएगा? बिल्कुल बीचों बीच आता है और यहां से आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं मध्य प्रदेश से। तो कुछ क्वेश्चंस आपके निकल के आएंगे, वो मैं अभी आपको बताऊंगा, लेकिन पहले आप मुझे बताइए। ओके, हाईलाइट करने से पहले मैंने आपको आंसर बता दिया, चलिए कोई बात नहीं। तो ये क्या है दोस्तों हमारा मध्य प्रदेश। कौन सा राज्य है हमारा? तो ये है मध्य प्रदेश।
क्या है दोस्तों ये? तो ये है अपना भारत का बीचों बीच एमपी। क्या है? मध्य प्रदेश। एक नाम सुना होगा स्टेट का, भोपाल नाम। तो बिल्कुल दोस्तों भोपाल यही आता है, बीचों बीच आता है, एग्जाम में पूछा जाएगा तो आपको इस चीज के बारे में पता होना चाहिए। ठीक, अब इसी के बगल में देखो ये रहा, ये बताइए फटाफट, ये कौन सा बच्चा बताएगा? ये फटाफट बताइए, फटाफट तेजी नाल दोस्तों, ये कौन सा राज्य है? ये वाला, ये जो है, ये जो लगा हुआ है राजस्थान और मध्य प्रदेश से बिल्कुल, तो ये कौन सा राज्य है? ये कौन सा बच्चा बताएगा? इंपॉर्टेंट है, यहाँ से बहुत ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं और अभी हाल फिलहाल में इसके इलेक्शन भी है। क्या है इसके इलेक्शन भी चल रहे हैं जोरों धोरों से, तो सारी की सारी पार्टियां आजकल यहीं देखने को मिल रही हैं। तो जल्दी से बताइए क्या होगा ये, फटाफट बताइए दोस्तों क्या है ये, कौन सा बच्चा बताएगा? तेजी नाल बताइए क्या है दोस्तों, फटाफट क्या है ये? बिल्कुल क्या है? गुजरात। क्या है ये? गुजरात। आप सही बच्चों को पता है, एक नाम यहां से पूछा जाता है गांधीनगर या गांधी धाम, तो यहीं पर ही देखने को मिलता है आपको। ठीक, अब इसी के थोड़ा सा आप इधर आओगे, पूर्व ईस्ट में एकदम बिल्कुल इधर आ जाते हैं। ये क्या है ये बताइए, ये कौन सा स्टेट है? अधिकतर समय ये पानी में ही डूबा रहता है। ठीक है, ये बताइए कौन सा स्टेट है, कौन सा बच्चा बताएगा? जिसको इसकी शोक नदी भी कहा जाता है, इसकी एक शोक नदी भी है। क्यों? क्योंकि हर साल इसको आधे से ज्यादा स्टेट को डुबो देती है। और शोक नदी कौन सी है? तो कोसी। कौन सी नदी है? कोसी। तो ये इस हिसाब से ये क्या हो गया दोस्तों, जल्दी से बताइए। बिल्कुल इस हिसाब से हो गया ये बिहार। क्या हो गया? बिहार। तो ध्यान रखिएगा ये क्या है? बिहार है। ठीक, इसी के नीचे आ जाता है, इसी के नीचे आ जाता है ये, इसी के नीचे आ जाता है। क्या है ये जल्दी से बताइए, कौन सा बच्चा बताएगा? इसी के थोड़ा सा नीचे जाओगे आप, थोड़ा सा नीचे आपको देखने को मिलेगा ये। ये बताओ फटाफट क्या है ये, कौन सा स्टेट है दोस्तों, जल्दी से बताइए। इसी के थोड़ा सा आप नीचे आओगे तो ये देखने को मिलेगा। ठीक, तो कौन सा स्टेट है जल्दी से बताओ, कौन सा स्टेट है दोस्तों? बिल्कुल ये क्या है? झारखंड। डार्क कलर है, डार्क पे लिखा हुआ नहीं दिखाई देगा, तो झारखंड इसका नाम याद रख लीजिएगा बात आप सभी। ठीक है, चलिए तो इसी के बगल में देखो आप, इसी के बगल में देखोगे तो ये क्या है, ये इसी के बगल में देखो इसके बगल में ये जा रहा है, ये यहां से पूरा का पूरा यहां तक, यहां तक और यहां तक, ये पूरा का पूरा स्टेट कौन सा है जल्दी से बताइए, पूरा का पूरा बताना है आपको। मैं इसको हाईलाइट कर देता हूं आपको इस कलर से ताकि आपको ये दिखाई दे। ये पूरा का पूरा स्टेट, ये ये है, ये है, ये यहां से नीचे आ रहा है, ये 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 ये, बिल्कुल दोस्तों ये पूरा का पूरा स्टेट है, ये पूरा का पूरा एक ही स्टेट है, पूरा का पूरा। ये क्या है पूरा का पूरा स्टेट, जल्दी से बताइए कौन सा स्टेट है। बिल्कुल ये क्या है, तो ये है डब्ल्यू बी यानी कि वेस्ट बंगाल, ठीक है। ये क्या है, वेस्ट बंगाल। ये यहां से लेकर पूरा ऊपर तक देखने को मिलता है, यहीं पर ही आपको कलकत्ता देखने को मिलता है। तो वेस्ट बंगाल का क्या है, कलकत्ता बहुत ज्यादा फेमस है, ठीक है। अब इसी के थोड़ा सा नीचे आओगे तो ये रहा, ये पहले समुद्री सीमा वाला आप देख लो, ये समुद्री सीमा वाला है, ध्यान रखिएगा दोस्तों। आप सही बच्चों को पता है इस तरफ, इस तरफ क्या है ये, तो ये बे ऑफ बंगाल है। क्या है, बे ऑफ बंगाल है। ये क्या है, बंगाल की खाड़ी पड़ती है इस तरफ, क्योंकि वेस्ट बंगाल है तो बंगाल की तरफ से बे ऑफ बंगाल बन गया। और ये है इधर पड़ता है अरेबियन सी, क्या है पड़ता है इधर, अरेबियन सी पड़ता है। तो इधर बे ऑफ बंगाल है, इधर अरब की खाड़ी है, इधर बंगाल की खाड़ी है, इधर अरब की खाड़ी है, ठीक है। तो पूछा जाए तो पता होना चाहिए आपको, इधर है अरब सागर और इधर है बंगाल की खाड़ी। तो बंगाली खाड़ी की तरफ कौन कौन से राज्य पड़ते हैं, कई बार आपके एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं, तो आपको पता होना चाहिए। तो इधर से तो दोस्तों आप सही बच्चे बता रहे हो, सही के सही आंसर सभी के सही बच्चे बता रहे हैं। यहाँ पर क्या है, ये उड़ीसा है। क्या है, उड़ीसा। बिल्कुल दोस्तों उड़ीसा है। हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी, सभी के सही बच्चे बिल्कुल ठीक लगा रहे हैं। क्या है ये वाला दोस्तों, ये वाला तो ये है ओडिशा। क्या है ये, तो ये है ओडिशा। क्या है, ओडिशा। पूछा जाएगा आपसे तो पता होना चाहिए। तो वेस्ट बंगाल पहला राज्य है, दूसरा राज्य है ओडिशा जो कि बंगाल की खाड़ी की तरफ पड़ता है, पूरब साइड पड़ता है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, पूछा जाएगा तो ध्यान रखिएगा। इसी के थोड़ा सा आप नीचे की तरफ आओगे तो ये वाला राज्य है, थोड़ा सा नीचे की तरफ आओगे तो ये वाला राज्य, ये वाला राज्य बताइए फटाफट कौन सा पड़ता है, फटाफट बताइए दोस्तों। ये वाला राज्य, ये वाला, ये वाला, ये वाला राज्य कौन सा पड़ता है फटाफट। मैं आपको पूरा हाईलाइट कर देता हूं ताकि आपके एग्जाम में पूछा जाए तो आपको पता होना चाहिए। जल्दी से बताइए ये वाला राज्य कौन सा पड़ता है, तेजी नाल दोस्तों, ये कौन सा राज्य है?
कौन सा बच्चा बताएगा फटाफट तेजी से यार, कौन सा राज्य है ये? बिल्कुल आंध्रा है, एपी है। क्या है? आंध्र प्रदेश है। क्या है? एपी है, आंध्र प्रदेश है। ठीक है, अब आंध्र प्रदेश आ गया तो इसी के साथ मैं बात कर लेता हूं इसकी। ये कौन सा राज्य है दोस्तों, ये बताइए, ये कौन सा राज्य है? मैंने अभी हाईलाइट करा है जिसको, मतलब अभी अभी मैंने अंडरलाइन करा है जिसको, फटाफट बताइए कौन सा बच्चा बताएगा। ये वाला, ये वाला, जल्दी से बताइए। हैदराबाद बहुत मशहूर है इसकी सिटी, जल्दी से बताओ क्या है ये, जल्दी से बताओ दोस्तों क्या है ये। आंध्र प्रदेश तो ठीक है, आंध्र प्रदेश तो हमने लगा दिया, ये बताइए क्या है जल्दी से। बिल्कुल दोस्तों ये क्या है? तेलंगाना। क्या है भाई? तेलंगाना। स्पेलिंग तो यहाँ आएगी नहीं, चलो छोड़ो। क्या है ये? तेलंगाना। क्या है? तेलंगाना। बिल्कुल दोस्तों क्या है ये? तेलंगाना। ठीक, बिल्कुल बिल्कुल। अब इसी के बगल में देखें, इसी के बगल में देखें तो ये देखो, ये वाला, ये एक हाईलाइट हो गया, अलग से निखर के आ गया। बताइए क्या है ये, जल्दी से बताइए क्या है ये, ये वाला, ये जल्दी से बताओ कौन सा बच्चा बताएगा, ये बताइए फटाफट। बिल्कुल क्या है ये? तो ये है छत्तीसगढ़। क्या है ये? तो ये है छत्तीसगढ़। पूछा जाएगा एग्जाम में तो क्या है दोस्तों ये? छत्तीसगढ़। चलिए नीचे की तरफ आइए, ये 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 बताइए क्या है? इतना बड़ा सा जो ये देख रहे हो ये कौन सा राज्य है? जल्दी से बताइए, कौन सा बच्चा बताएगा, फटाफट बताइए, जल्दी से बताइए, फटाफट बताओ दोस्तों। छत्तीसगढ़ तो हो गया, अभी जो मैंने अंडरलाइन करा वो बताइए क्या है। छत्तीसगढ़ तो हो गया, बिल्कुल दोस्तों क्या है ये?
क्या है ये? तो ये है महाराष्ट्र। क्या है ये? महाराष्ट्र। क्या है? महाराष्ट्र है। बिल्कुल दोस्तों, क्या है दोस्तों, पूछा जाएगा आपके एग्जाम में तो आपको पता होना चाहिए, ये है महाराष्ट्र। क्या है? महाराष्ट्र। ओके, हाँ जी। चलिए अब इसी के नीचे थोड़ा सा आओगे तो ये छोटा सा है, ये बताइए क्या है? बहुत लोग घूमने भी जाते हैं यहाँ पर, ये बताइए क्या है ये? ये एक छोटा सा है, क्या है ये? जल्दी से बताओ क्या है ये? पणजी जो है इसका बहुत ज्यादा मशहूर है। एक बच्चा बोल रहा है सर दिल्ली कहाँ है? अरे बिल्कुल दोस्तों, दिल्ली राज्य में थोड़ी आता है, हम यहाँ केवल उनको गिन रहे हैं जो राज्य में आता है। हमने तो अभी राज्यों की बात करी है, दिल्ली राज्य में थोड़ी आता है, हमने केवल अभी राज्यों की बात करी है। राज्य गिन लो पहले आप कितने हैं, देन आगे चलेंगे, ठीक है। चलिए ये बच्चे बता रहे हैं गोवा है। बिल्कुल भाइयों, ये क्या है? गोवा है। क्या है? गोवा है। चलिए आगे चलते हैं। तो इसके थोड़ा सा आप नीचे आओगे, ये रहा, ये बताइए क्या है? इसको हम कर देते हैं ये वाला कलर। जल्दी से बताइए, बेंगलोर जो है इसकी सिटी बहुत ज्यादा मशहूर है, अधिकतर आपने देखा होगा ना क्वेश्चन बेंगलोर से पूछ लिया जाता है, तो ये वाली सिटी, इसकी सिटी बहुत ज्यादा मशहूर है बेंगलोर। चलिए जल्दी से बताइए क्वेश्चन, ये कौन सा स्टेट है, जल्दी से बताओ। इसको हमने कर दिया डार्क ग्रीन। कौन सा बच्चा बताएगा ये कौन सी सिटी है, वो मतलब कौन सा स्टेट है भारत का? जल्दी दोस्तों फटाफट। बेंगलोर जो है इसकी प्रमुख सिटी है, प्रमुख सिटी के नाम से जाना जाता है। यहाँ पर बहुत बार बेंगलोर से क्वेश्चन देखने को मिला है आपके एग्जाम में। जल्दी से बताइए कौन सा बच्चा बताएगा इसका, जल्दी से जल्दी से। चलिए बिल्कुल दोस्तों, ये क्या है? कर्नाटका। क्या है? कर्नाटका। ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, पूछा जाएगा आपके एग्जाम में तो आपको पता होना चाहिए। क्या है ये? तो ये है कर्नाटका। क्या है? कर्नाटका। ओके, चलिए अब बच गया बगल में ये, ये बच गया बगल में। इसको बताइए कौन सी है, कौन सा स्टेट है ये वाला? देखने में भी वैसे ही लगता है। जल्दी से बताइए क्या है, जल्दी से कौन सा बच्चा बताएगा? यहाँ से बहुत सुंदर सुंदर वादियां, अगर आप घूमने के लिए वगैरह जाओगे यहाँ पर, एलपी वगैरह घूमोगे तो काफी मजा आएगा यहाँ घूमने में, ठीक है। जल्दी से बताइए कौन सा बच्चा क्या बताओगे इसका सही आंसर, कौन सा स्टेट है ये? जल्दी से जल्दी से बताइए, जल्दी से दोस्तों, फटाफट फटाफट।
बिल्कुल, क्या है ये? केरला। क्या है दोस्तों, क्या है? केरला। क्या है ये? केरला है। पूछा जाएगा एग्जाम में तो आपको पता होना चाहिए। बच गया भाई ये, तो ये है दोस्तों तमिलनाडु। क्या है? तमिलनाडु। क्या है दोस्तों? तमिलनाडु। पूछा जाएगा आपके एग्जाम में तो आपको पता होना चाहिए इस चीज के बारे में। तो देखो दोस्तों ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट हमने यहाँ बीच वाले जो होते हैं ना वो सारे के सारे कवर कर लिए। बच गए हमारे नॉर्थ ईस्ट वाले। क्या है? नॉर्थ ईस्ट वाले। पहले इसको गिनो, ये जो मैंने आपको करवाया कितने हैं गिनो। देखो एक दो तीन चार पांच छ सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह और उन्नीस। कितने हमने कर लिए? उन्नीस कर लिए। दोबारा गिनो भाई, मैंने सही गिने, कोई छूट तो नहीं है, देख लो। एक दो तीन चार पांच छह, ठीक है, सात का है, सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अट्ठारह उन्नीस। उन्नीस है भाई, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, हमने उन्नीस गिने हैं, आगे हम और भी गिनेंगे। बच्चे बता भी रहे हैं अट्ठाईस है, कोई बात नहीं, हम आगे चलते हैं पहले, ठीक। अब देखो दोस्तों ये ये जो देख रहे हो ना, ये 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 कौन सा राज्य है, जल्दी से मुझे बताइए, ये कौन सा है? ये मुझे कोई बच्चा बताएगा ये कौन सा राज्य है, ये सबसे चोटी वाला, जल्दी से बताइए मुझे। ये जो मैंने ब्लैक करा है अभी, अंडरलाइन करा है ब्लैक ब्लैक, जल्दी से बताइए कौन सा राज्य है, फटाफट यार फटाफट जल्दी से बताइए कौन सा राज्य है ये। सेवन सिस्टर बाकी है, सेवन सिस्टर मैंने नॉर्थ ईस्ट वाले बच्चों अभी बताया तो सही, बाकी है, अभी हम आ रहे हैं सेवन सिस्टर। तो दोस्तों ये है सिक्किम, क्या है ये? ये है सिक्किम, ठीक। चलिए अब नॉर्थ ईस्ट पे आते हैं, तो ये वाले, ये वाला सबसे पहला राज्य ये बताइए, ये ऊपर वाला, सबसे पहले ऊपर वाला राज्य बताइए, ये वाला, ये वाला राज्य बताओ कौन सा है, फटाफट बताओ ये वाला राज्य कौन सा है। आज हम आराम से पढ़ेंगे, इजी तरीके से पढ़ेंगे ताकि सारी की सारी चीजें कवर हो जाए। किसी बच्चे को मैप के बारे में नहीं भी पता होगा ना तो भी उसके बारे में पता चल जाएगा, ठीक है। चलिए बताइए कौन सा है ये? बिल्कुल, तो ये क्या है दोस्तों? अरुणाचल प्रदेश है, एपी। ध्यान रखिएगा, एक है आंध्र प्रदेश और एक है अरुणाचल प्रदेश, आंध्र प्रदेश अरुणाचल प्रदेश, ठीक। चलिए अब दोस्तों ये बताइए ये कौन सा है? ये ये जो है ये वाला बताइए कौन सा स्टेट है, जल्दी से बताओ। ये वाला बीच वाला, ये वाला, ये वाला कौन सा बच्चा बताएगा कौन सा स्टेट है ये? जल्दी से दोस्तों तेजी नाल।
ये जो मैंने अभी हाईलाइट करा ये कौन सा स्टेट है? जल्दी से जल्दी से जल्दी से जल्दी से जल्दी से। सभी के सभी बच्चों ने लगा दिया असम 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 असम। बिल्कुल दोस्तों ये क्या है? असम है। क्या है ये? तो दोस्तों ये आसाम है। क्या है? असम है। स्टेट है अपना, पूछा जाएगा आपसे तो आपको इस चीज के बारे में पता होना चाहिए, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। तो ये वाला बताइए कौन सा है? मैं इसको हाईलाइट नहीं कर रहा, ऊपर वाला बताइएगा, व्हाइट ही रख रहा हूं मैं उसको। जल्दी से बताइए कौन सा है ये, ऊपर ही रखा है मैंने उसको, अभी हाईलाइट नहीं करा, ठीक है। जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए। ओके, एक बच्चा कह रहा सर गोवा को आपने काउंट नहीं करा। ओके, यहां तभी छूट गया हमारा 19 और ये 20, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अच्छा हुआ दोस्तों आपने बता दिया। चलिए बच्चे बोल रहे हैं ये है दोस्तों मणिपुर, नहीं दोस्तों ये है नागालैंड। क्या है ये? तो ये है नागालैंड, ठीक। चलिए इसके नीचे जो है ये बताइए, हमारा जो नॉर्थ ईस्ट वाला हिस्सा है ना बहुत ही खूबसूरत है, बहुत ही हरियाली है इधर, ठीक है। बाकी हमारे भारत से जो है थोड़ा सा दूर पड़ता है, कटाव में रहता है, लेकिन कोई नहीं, खूबसूरती में देखा जाए तो बहुत ही अच्छा है हमारा नॉर्थ ईस्ट इंडिया, ठीक है। चलिए जल्दी से बताइए वो नीचे वाला कौन सा है? हमने नागालैंड की बात कर ली, नागालैंड के नीचे बताइए फटाफट फटाफट। नागालैंड हो गया दोस्तों, ना, नागालैंड हो गया दोस्तों। ये है मणिपुर, मणिपुर, ठीक है। तो ये क्या है दोस्तों? ये है मणिपुर। क्या है? मणिपुर है। पूछा जाएगा तो आपको पता होना चाहिए। चलिए ये बताइए कौन सा है, ये वाला स्टेट कौन सा है? ये वाला कौन सा बच्चा बताएगा? ये वाला, ये मैं रेड वाला हाईलाइट कर रहा हूँ, रेड रेड। ये वाला बताइए कौन सा है, ये बताइए रेड वाला। ये नॉर्थ ईस्ट में ही सबसे ज्यादा बच्चे कंफ्यूज होते हैं, इसलिए आपको मैं अच्छे से पढ़ा रहा हूँ। ये नॉर्थ ईस्ट वाला पूछा जाएगा तो आपको पता होना चाहिए। रेड वाला बताइए कौन सा है? बिल्कुल दोस्तों ये क्या है? मिजोरम। क्या है ये? तो दोस्तों पूछा जाए तो आपसे पता, आपका पता होना चाहिए क्या है, मिजोरम है, ठीक है। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, एग्जाम में पूछा जाएगा तो आपको पता होना चाहिए, ठीक। उसी के बगल में बचा, उसी के बगल में है ये वाला, ये है येलो येलो, ये बताइए कौन सा है? येलो येलो जो पार्ट है वो बताइए कौन सा है। चलिए तो ये है दोस्तों त्रिपुरा। अब बच गया एक, यही सबसे ज्यादा वर्षा होती है हमारे भारत में, तो जल्दी से बताइए ये कौन सा है?
ये कौन सा है जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए कौन सा है वो। सबसे ज्यादा वर्षा हमारे यहाँ पर यही होती है। जल्दी से जल्दी से। त्रिपुरा तो हो गया दोस्तों, ये है अपना मेघालय। क्या है ये? तो ये है दोस्तों अपना मेघालय। कौन सा है? मेघालय। अब देखो दोस्तों 20 हो गए, ये हो गया 21, ये हो गया 22, ये हो गया 23, ये हो गया 24, 25, 26, 27 और ये 28। तो कुल मिला के हमारे भारत में राज्यों की संख्या कितनी है? कुल मिलाकर हमारे भारत में जो राज्य हैं, राज्यों की संख्या क्या है हमारे भारत में, जल्दी से बताइए। अभी अभी हमने बात करी 28 राज्य हमारे भारत में। कितने राज्य हैं? 28। तो अगली बार आपके एग्जाम में कभी भी किसी वक्त भी पूछा जाएगा तो भारत में कुल मिलाकर राज्यों की संख्या क्या है, तो 28 है। कितने हैं? 28। तो पहला क्वेश्चन आपका यहां से हो गया कंफर्म, मैंने 28 के 28 राज्य आपकी गिना दिए। प्रमुख प्रमुख जो राज्य शहर होते हैं वो भी मैं आपको बताते हुए चल रहा था। तो यहाँ पर कई बच्चे 27 29 में परेशान रहते हैं, तो नहीं दोस्तों, हमारे भारत में कुल मिलाकर राज्यों की जो संख्या है वो है 28। कितनी है? 28। अब केंद्रित केंद्र शासित प्रदेश जो होते हैं यानी कि यूटी जो होते हैं, यूनियन टेरिटरी होते हैं, वो कितने हैं, चलिए वो गिनते हैं। तो दोस्तों अभी जो हमने बांटा था उसको बांटा था किसको, तो जम्मू एंड कश्मीर को। किसको? जम्मू एंड कश्मीर को। तो जम्मू एंड कश्मीर को बांटकर हमने दो हिस्सों में कर दिया। ऊपर वाला हिस्सा जो है हाईलाइट करता हूं मैं आपका ये वाला, ये जो ऊपर वाला हिस्सा है, ये वाला हिस्सा मुझे बताइए सबसे पहले, इसको हमने जो बांटा इसको क्या कहा जाता है, जल्दी से बताइए, जल्दी से बताओ दोस्तों। इसको जो हमने काट के अलग करा, मतलब अलग नहीं करा, मतलब अब जो है राज्य का दर्जा जम्मू कश्मीर का हटा दिया गया है। अब ये क्या है? पहले तो ये पूरा का पूरा जम्मू कश्मीर था, लेकिन अब क्या है ये बताइए मुझे। कौन सा बच्चा बताएगा? फटाफट बताइए, फटाफट। घूमने वगैरह के लिए बहुत लोग जाते हैं यहाँ पर। बिल्कुल दोस्तों, ये क्या है? तो लेह एंड लद्दाख। क्या है? लेह एंड लद्दाख। बच गया आपका ये नीचे वाला रीजन, तो इसको कहते हैं जम्मू एंड कश्मीर। ठीक है, ये क्या है? अब राज्य नहीं है, ये केंद्र शासित प्रदेश है, यूटी है। तो पहला यूटी ये हो गया, दूसरा ये हो गया। 2019 की बात है जब इसको बांटा गया था और राज्य का दर्जा यहाँ खत्म कर दिया गया। ठीक, अब थोड़ा सा नीचे आओगे दोस्तों, यहां पर, यहां पर, तो यहां पर अपना तीसरा यूटी, तीसरा यूटी जो कि क्या कहलाता है? चंडीगढ़ कहलाता है। तीसरा यूटी है हमारा, क्या है? तीसरा यूटी है। थोड़ा सा आप नीचे आओगे तो पंजाब के अंतर्गत एक जगह है चंडीगढ़। क्या है? चंडीगढ़। अगर आप कभी गए तो चंडी माता का मंदिर वगैरह भी देखने को मिलता है। तो चंडीगढ़ है ये हमारा तीसरा यूटी जो कि पंजाब के अंदर देखने को मिलता है। ठीक है, चलिए थोड़ा सा नीचे और आते हैं, ये रहा, थोड़ा सा नीचे और आते हैं, ये रहा, ये क्या है? तो ये है दोस्तों दिल्ली। क्या है? दिल्ली। चौथा यूटी है। क्या है? चौथा यूटी है, ठीक है। क्या आ गया? दिल्ली। दिल्ली कई बच्चे कह रहे सर दिल्ली कहाँ गया, तो आप पता, पता चल गया बच्चा दिल्ली कहाँ है, तो यहाँ आता है दिल्ली, ठीक है। चलिए अब थोड़ा सा नीचे आते हैं दोस्तों, तो यहाँ है आपका दादर नगर हवेली और यहाँ है दमन एंड दीव, ये दो थे, ठीक है, दादर नगर हवेली एंड दमन एंड दीव, ठीक है। ये कभी दो हुआ करते थे, लेकिन 2019-20 में इनको बांटकर एक कर दिया गया। क्या कर दिया गया? एक कर दिया गया। तो इसलिए अब ये जो दादर नगर हवेली और दमन एंड दीव है, ठीक है, दमन एंड दीव, दादर नगर हवेली, ये जो थे ना पहले दो थे, अब इनको एक कर दिया गया है, तो इसलिए अब ये एक यूटी है। तो कितनी यूटी हो गए थे? चार। ये हो गया अपना पांचवा। क्या हो गया? पांचवा। पहले ये दो थे, लेकिन अब इसको एक कर दिया गया है, इसलिए अब इसको एक में कंसिडर किया जाएगा। थोड़ा सा आप नीचे की तरफ आओगे तो देखो ये छोटे छोटे द्वीप दिख रहे हैं, ये छोटे छोटे बिंदु दिख रहे होंगे आपको। ये छोटे के छोटे बिंदु क्या है हमारे? तो लक्षद्वीप है हमारे। क्या है? तो ये है लक्षद्वीप हमारे। क्या है? लक्षद्वीप है। तो ये कौन से नंबर का हो गया? छठे नंबर का यूटी हो गया। कौन सा? छठे नंबर का। इधर आओगे तो ये देख रहे हो ये, तो ये क्या है? अंडमान एंड निकोबार। ये क्या है? तो सातवें नंबर का यूटी है। कितने नंबर का है अपना? सातवें नंबर का यूटी है। क्या है? सातवें नंबर का यूटी है। पूछा जाएगा आपके एग्जाम में, तो आपको इस चीज के बारे में पता होना चाहिए। और बगल में यहीं पर ही आओगे तो यहाँ एक छोटा सा ये यहाँ पर, तो ये है दोस्तों अपना पुडुचेरी। ये कौन सा है? आठवें नंबर का यूटी। कौन से नंबर का? आठवें नंबर का। तो यहां से आपको क्या पता चला, यूटी की संख्या हमारे भारत में कितनी है? आठ है। कितनी है? आठ है। अब किसी कंफ्यूजन यहां पर, एक बच्चा कह रहा है सर बट बट चंडीगढ़ तो हरियाणा और पंजाब दोनों का ही क्या है नो, अपना राजधानी है। बिल्कुल दोस्तों दोनों की ही अपनी राजधानी है। हरियाणा की भी राजधानी चंडीगढ़ ही है और पंजाब की राजधानी भी चंडीगढ़ है, क्योंकि हरियाणा पंजाब कभी एक हुआ करते थे, बाद में जब डिस्ट्रीब्यूट होते इनकी राजधानी डिस्ट्रीब्यूट नहीं हुई, ठीक है, इसलिए इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। तो यहां कुल मिलाकर आपको यूटी की संख्या मैंने आठ गिनवा दी, राज्यों की संख्या मैंने आठ गिनवा दी। अब किसी भी बच्चे को यहां से कोई कंफ्यूजन क्रिएट नहीं होना चाहिए, ठीक। चलिए अब दोस्तों अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन क्या आता है कि निम्नलिखित में से पूर्व साइड में कौन कौन सी राज्यों की संख्या है जो बंगाल की खाड़ी की तरफ मिलती है। तो देखो दोस्तों बंगाल की खाड़ी मिलती है, ये है बंगाल की खाड़ी, मैंने अभी अभी आपको बताया। तो बंगाल की खाड़ी की तरफ पहला पड़ता है आपका पश्चिम बंगाल, दूसरा पड़ता है उड़ीसा, तीसरा पड़ता है आंध्र प्रदेश और चौथा पड़ता है आपका तमिलनाडु। तो ये चार राज्य जो है इनकी समुद्री सीमाएं जो है वो बंगाल की खाड़ी से मिलती है। कहां से मिलती है? बंगाल की खाड़ी से। एग्जाम में क्वेश्चन बनेगा तो आपको पता होना चाहिए। बे ऑफ बंगाल, बंगाल की खाड़ी की तरफ कौन कौन से राज्य हैं? तो पहला आपका कौन सा, ऊपर की तरफ से याद रखिएगा, पहला आपका वेस्ट बंगाल, देन है उड़ीसा, देन आंध्र प्रदेश और देन तमिलनाडु। तो ये चार जो राज्य हैं वो आपके कौन से हैं? तो वो है जो बंगाल की खाड़ी की तरफ मिलते हैं। तो बंगाल की खाड़ी पूर्व की तरफ, यहाँ ईस्ट होता है, ध्यान रखिएगा हमारा जो भी डिस्टेंस एंड डायरेक्शन होता है उसमें ये ईस्ट कंसिडर होता है, ये वेस्ट होता है, ये नॉर्थ होता है और ये साउथ होता है। और इसी के बीच में अगर इस तरफ जाओगे तो ये साउथ ईस्ट होता है, अगर इधर जाओगे तो ये नॉर्थ ईस्ट होता है, और इधर आओगे तो ये नॉर्थ वेस्ट होता है, और इधर जाओगे तो ये साउथ वेस्ट होता है। ठीक है, तो अब अब देखो ये वाला एरिया अगर हम भारत को बीचों बीच से काटते हैं तो ये वाला एरिया कहाँ चला जाता है? नॉर्थ ईस्ट में चला जाता है, इसलिए हम उसे ईस्ट ना बोलकर नॉर्थ ईस्ट बोलते हैं। ओके, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। तो बे ऑफ बंगाल की तरफ कौन कौन सा पड़ा आपका? पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु। चार राज्य ऐसे हैं जो कि पूर्व की तरफ पड़ते हैं, बंगाल की खाड़ी की तरफ पड़ते हैं। और पांच राज्य ऐसे हैं जो कि आपके वेस्ट यानी कि कहां पड़ते हैं? पश्चिमी घाट की तरफ पड़ते हैं। देखो कौन कौन से हैं। पहला पड़ गया आपका गुजरात, गुजरात की नीचे वाली जो सीमाएं होती हैं वो अरब सागर से मिलती है, अरब सागर इधर है। दूसरा हो गया आपका महाराष्ट्र, तीसरा हो गया आपका गोवा, चौथा हो गया कर्नाटका और पांचवा हो गया केरला। तो ये पांच राज्य ऐसे हैं जो कि पश्चिमी घाट से मिलते हैं। इधर पूर्वी घाट है यानी कि पूर्व की तरफ, इधर पश्चिमी घाट है यानी कि पश्चिम की तरफ, इधर बे ऑफ बंगाल यानी कि बंगाल की खाड़ी है, इधर अरब सी है यानी कि अरेबियन सी है। तो इस तरफ आपके चार राज्य हैं और इस तरफ आपके पांच राज्य हैं। गिनिए, गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटका एंड केरला। ये पांच राज्य हैं जो कि आपकी कहां पड़ते हैं? अरब सागर की तरफ पड़ते हैं। तो पूछा जाएगा कि अरब सागर की सीमाओं से लगते हुए कौन कौन से भारत के राज्य हैं, तो आपको पता होना चाहिए। ठीक, इसी के साथ साथ में अगर आपसे पूछा जाएगा कि अरब सागर की तरफ कौन कौन सी आपकी यूटी है, तो ध्यान रखिएगा दादर नगर हवेली और दमन एंड दीव, ये अरब सागर की तरफ पड़ता है। और साथ ही साथ में जो लक्षद्वीप है ये भी हमारा अरब सागर की तरफ पड़ता है। वहीं पर ही पूछा जाएगा कि बे ऑफ बंगाल की तरफ कौन कौन से यूटी है, तो भाई पुडुचेरी या पौंडीचेरी बोल लो ये, और आपका अंडमान और निकोबार, ये जो है हमारा बंगाल की खाड़ी की तरफ पड़ता है। ठीक है, चलिए इतनी सी चीजें आपको समझ में आई कि नहीं आई फटाफट बताइए। जो चीजें मैंने आपसे अभी बताई है सारी की सारी चीजें आपको समझ में आई कि नहीं आई? एक सीधा सा जवाब यस या नो, या कोई चीज आपको रिपीट करना है तो जल्दी से बताइए। सर दर्द हो गया <laughs> अभी कहाँ सर दर्द हुआ यार, अभी तो हम आराम से समझेंगे इसको, सारी चीजें करते हुए चलेंगे, अपने आप ही सर दर्द दूर, दूर हो जाएगा। ठीक है, चलिए जल्दी से बताइए। <laughs> इतनी समझ आ गई सारी चीजें, जल्दी से बताइए। सर आपने मैप को बहुत ही अच्छे तरह से बता बना दिया है। <laughs> अरे कोई बात नहीं, आ गया आ गया आ गया आ गया आ गया आ गया, चलिए कोई बात नहीं।
आगे चलते हैं, नहीं भी आया तो भी बोलिएगा आ गया, ठीक है। <laughs> चलिए आगे चले तो दोस्तों हमारा भारत जो है ना, इसको बीचों बीच से एक कर्क रेखा होती है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर होती है, वो डिस्ट्रीब्यूट करती है ऊपर वाले हिस्से में और नीचे वाले हिस्से में, जो कि हमारे भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है। कितने राज्यों से? आठ राज्यों से होकर गुजरती है, वो आपको पता होना चाहिए वो आठ राज्य कौन कौन से हैं। चलिए मैं आपको एक लाइन खींच के बताता हूं ताकि आप आराम से देख सको। यहां से जाती हो, देखो यहां से ये ये जो है एक लाइन खींची हुई है हमारे भारत पर, आर्टिफिशियल लाइन है, कोई सीरियस लाइन नहीं है जो आपको दिखाई दे हमारे मैप के ऊपर। तो ये जो लाइन है हमारे भारत को बिल्कुल बीचों बीच से काटती है, ऊपर अलग और नीचे अलग। तो ये जो है हमारे भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है, जिसे ट्रॉपिक ऑफ कैंसर या फिर कर्क रेखा कहते हैं। अब ये कौन कौन से आठ राज्यों से होकर गुजरती है वो आपको पता होना चाहिए। चलिए गिनते हैं। देखिए पहला हो गया गुजरात, बिल्कुल गुजरात से होकर ये निकलती है बिल्कुल बीचों बीच से, ठीक है। दूसरा राज्य हो गया आपका राजस्थान, देखो देख सकते हो राजस्थान को टच कर रही है। दूसरा हो गया राजस्थान। अरे मित्र को गमछा मार या मत मार उसको छोड़, यहां पर आके ध्यान दे लो, सिंपल सी बात है, यहां से आराम से याद रख सकते हो, ओके। तो पहला हो गया गुजरात, दूसरा हो गया राजस्थान, तीसरा हो गया मध्य प्रदेश, कौन सा हो गया? मध्य प्रदेश। चौथा हो गया आपका छत्तीसगढ़, कौन सा हो गया चौथा? छत्तीसगढ़। क्या है? छत्तीसगढ़। फिर क्या हो गया आपका? तो ये हो गया पांचवा, कौन सा? तो ये है आपका झारखंड। क्या है? झारखंड। छठा हो गया आपका वेस्ट बंगाल, क्या है? वेस्ट बंगाल। फिर आता है दोस्तों सातवां त्रिपुरा और आठवां मिजोरम। तो ऐसे करके हमारे आठ राज्यों से होकर गुजरता है। कितने राज्यों से होकर गुजरता है? आठ राज्यों से होकर गुजरता है, ठीक है। अब कोई दिक्कत है यहां तक? अब मुझे बताइए किसी भी प्रकार की कोई कंफ्यूजन है? मैप से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन यहां से बन सकते थे वो सारी की सारी चीजें मैंने आपको यहां पर बता दी है, ठीक है। चलिए अब कोई कंफ्यूजन है यहां तक जल्दी से बताइए, फटाफट बताइए, यहां तक कोई कंफ्यूजन किसी भी प्रकार का, फटाफट बताओ भाई, ठीक है। चलिए एक नया क्वेश्चन बताता हूं, आपके एग्जाम में पूछे जाने की पूरी की पूरी उम्मीद है, अगर आपसे पूछा जाएगा तो आपको पता होना चाहिए। आपने हमारे भारत में देखा है सिक्किम, देखा है सभी बच्चों ने? तो सिक्किम एक ऐसा राज्य बिल्कुल छोटा सा है, इससे आठ गुना बड़ा राज्य कौन सा है? एट टाइम्स बड़ा इससे, ध्यान रखिएगा आठ टाइम बड़ा। कई बार ये भी पूछ लिया जाता है तो आपको पता होना चाहिए। सिक्किम से आठ गुना बड़ा राज्य कौन सा है? यहाँ पर चित्र में सारे के सारे राज्य बने हुए हैं, आपको पता होना चाहिए। देखिए अब मैं आपको इसका आंसर बताता हूँ। देखिए एग्जाम में अगर हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड दोनों दे रखे हो, वैसे दोनों कभी भी नहीं देगा, दोनों लगभग लगभग सेम ही है, लेकिन आंसर में आपका हिमाचल प्रदेश जरूर देगा। तो हिमाचल प्रदेश जो है वो सिक्किम से लगभग लगभग आठ गुना है। तो इस प्रकार के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं, अगर आपके एग्जाम में पूछा जाएगा तो आपको पता होना चाहिए। एक क्वेश्चन ये हो गया। दूसरा क्वेश्चन आपसे पड़ोसी राज्य पूछ लेगा, तो पड़ोसी राज्य कौन कौन से वो भी पता होने चाहिए। जैसे कि गुजरात, गुजरात का पड़ोसी राज्य कौन सा है? तो राजस्थान। देखो टच है, मध्य प्रदेश टच है, कर्नाटका ओ महाराष्ट्र टच है। तो गुजरात के पड़ोसी राज्य कौन से हुए? राजस्थान, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र। तो पड़ोसी राज्य के बारे में भी आपको पता होना चाहिए। अगर पड़ोसी राज्य के बारे में पूछा जाएगा तो इस चीज के बारे में आपको पता होना चाहिए। या फिर जैसे कि फॉर एग्जाम्पल के रूप में यूपी, यूपी का पड़ोसी राज्य कौन कौन सा है? तो एक हो गया उत्तराखंड, एक हो गया आपका क्या है ये, ये हरियाणा। साथ ही साथ में थोड़ी बहुत लाइन जो है इसकी हल्की सी, जैसा टच तो नहीं होती, लेकिन हिमाचल प्रदेश भी देखा जाए तो टच होती है, लेकिन हम इसको टच नहीं मानेंगे, ठीक, क्योंकि आपके एग्जाम में अगर पूछ लिया जाएगा तो आपको पता होना चाहिए। हल्का सा बिल्कुल बिल्कुल देखो यहां से जो बाउंड्री है ना, ये वाला, ये वाला, तो ये वाला आपको हल्का सा टच होता है, ठीक। अगर आपके एग्जाम में हिमाचल प्रदेश दिया हुआ है तो आप मानोगे, अगर नहीं दिया तो छोड़ दीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन कंफ्यूजन क्रिएट करने के लिए पूछा जा सकता है। हिमाचल प्रदेश से भी हल्की सी बाउंड्री टच होती है इसकी, ठीक है। तो एक हो गया उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा। पंजाब की नहीं होती, पंजाब दूर हो गया, ध्यान रखिएगा। साथ ही साथ में देखो राजस्थान की भी बाउंड्री टच होती है, साथ ही साथ में मध्य प्रदेश की भी बाउंड्री टच होती है, छत्तीसगढ़ की भी बाउंड्री टच होती है, आपकी झारखंड की भी बाउंड्री टच होती है और बिहार की भी बाउंड्री टच होती है। तो देख सकते हो कितने राज्य हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात और आठ। आठ राज्यों की बाउंड्री टच होती है हमारे यूपी से। कितने? आठ राज्यों की बाउंड्री टच होती है हमारे यूपी। सब कई बच्चे कहेंगे सर दिल्ली भी तो है। भाई दिल्ली राज्य नहीं है, यूटी है, इस बात को ध्यान रखिएगा, ओके। तो अगर आपसे पूछा जाएगा तो आपको पता होना चाहिए आठ राज्यों की बाउंड्री टच होती है आपकी यूपी से। एग्जाम में पूछे जाने के क्वेश्चन में पूरे पूरे चांसेस हैं, आपसे पूछा जाएगा तो आपको इस चीज के बारे में जानकारी होनी चाहिए, ठीक। चलिए तो दोस्तों जहां तक मेरी उम्मीद है मैप से रिलेटेड जितने क्वेश्चन बन सकते हैं वो सारे के सारी चीजें आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गई होंगी, किसी भी बच्चे को यहाँ तक कोई कंफ्यूजन नहीं होगी, ठीक। अब क्वेश्चन लगाइए, देखिए थोड़ा बहुत जो कंफ्यूजन है ना, क्वेश्चन लगाइएगा, क्वेश्चन से आपकी कंफ्यूजन दूर हो जाएगी, ठीक। चलिए तो ये है दोस्तों आज का अपना पहला क्वेश्चन। बताइए क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? क्या बोला गया? बोला गया है कि भारत में कितने राज्य हैं? कौन सा बच्चा बताएगा? बिल्कुल सिंपल से क्वेश्चन से शुरुआत करी हमने। इंडिया हैज, भारत में कितने राज्य हैं? बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन से शुरुआत करी है हमने। अगर एग्जाम में यहाँ से कुछ क्वेश्चन बनेगा ना तो वो क्वेश्चन आपका गलत नहीं होना चाहिए, ठीक है। चलिए जल्दी से बताइए, option number A, option number B, option number C या फिर ऑप्शन नंबर डी। बिल्कुल दोस्त, अभी अभी हमने पढ़ा कि भारत में कुल मिलाकर कितने राज्य हैं? 28 राज्य। कितने राज्य हैं? 28 राज्य। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ, जिस जिस बच्चों ने ऑप्शन नंबर फोर्थ लगाया वो सभी के सभी बच्चों ने बिल्कुल करेक्ट और बिल्कुल राइट आंसर लगाया, ठीक।
चलिए आगे चलते। अब देखो दोस्तों ये पूरा का पूरा राज्य दे रखा जो अभी अभी हमें हमने समझा था, कोई समझने की जरूरत नहीं है क्योंकि हमें पता है हमारे भारत में कितने राज्य हैं, 28 राज्य, अभी अभी हमने बात करी थी, ठीक। चलिए अगला क्वेश्चन, हमारे देश में संघ शासित प्रदेशों की संख्या है, यानी कि यूटी की बात करी जा रही है, यूनियन टेरिटरी की बात करी जा रही है कि in our country there are, तो कितनी यूटी है, 6 यूटी, 7 यूटी, 8 यूटी या 9 यूटी? जल्दी से बताइए फटाफट। आपके एग्जाम में पूछे जाने वाला पूरा का पूरा क्वेश्चन है, एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है, तो आपको इस चीज के बारे में पता होना चाहिए। चलिए बहुत अच्छी बात है, सभी के सभी बच्चे कह रहे हैं ऑप्शन नंबर सी। बिल्कुल दोस्त, अभी अभी हमने बात करी थी कि भारत में जो है वो 8 यूटी हमने गिनी भी थी, कहां कहां पर कौन कौन सी यूटी पड़ती है हमने सभी बच्चों ने गिनी भी थी, ठीक है। दोबारा गिनने की हमें जरूरत नहीं है, हम गिन चुके हैं इजिली, तो दोबारा हम इस मैप पर गिनेंगे नहीं, ठीक। आगे चलते अगला देखो क्वेश्चन दोबारा वही है, लेकिन हल्का सा ऑप्शन चेंज कर दिया है, ऑप्शन चेंज कर दिया फंसाने के लिए। देखो क्या बोला, भारत में केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या। अब देखो ऑप्शन देखो 6, 7, 9 और 11, कितने हैं, 6, 7, 9 और 11। देखो इंडिया हैज 6 यूटी, 7, 9 और 11। तो देखो यहाँ पर क्वेश्चन में कंफ्यूजन करने की, क्रिएट करने की बात करी गई है। तो यहाँ पर देखो 7 भी दे रखा है और 9 भी दे रखा है। ओके 11 हो गया ये तो। चलिए यहाँ पर देखो 7 भी दे रखा है और 9 भी दे रखा है, क्योंकि अब अगर हमारे भारत में देखा जाए तो पहले 7 थी और कुछ समय के लिए फिर 9 यूटी थी। तो देखा जाए यहाँ पर 7 भी ठीक है और 9 भी ठीक है, लेकिन क्वेश्चन बनाने के ऊपर वाले के डिपेंड करता है कि वो क्वेश्चन कैसे माहौल में बना रहा है, वो 7 को ध्यान में रख के बना रहा है कि 9 को रख के ध्यान में बना रहा है। क्यों? क्योंकि मैंने अभी अभी आपको बताया था दमन एंड दीव और दादर नगर एवं हवेली, ये जो थी ना, इसको बाद में मर्ज करके एक कर दिया गया था, तो जो 9 की संख्या थी वो 8 पर आकर रुक गई। इसलिए देखा जाए तो यहाँ पर ऑप्शन में ये 7 भी ठीक है, क्योंकि पहले जो था जम्मू एंड कश्मीर तो था नहीं और लद्दाख था नहीं, तो 7 थे उस समय, तो 7 भी ठीक है 9 भी ठीक है। तो इस समय डिपेंड करता है कि एग्जामिनर क्या सोच रहा है, तो एग्जामिनर उस समय 9 सोच रहा था, तो इसलिए हम 9 पर टिक करेंगे। ओके, तो option number third is the right answer. अब कई बच्चे कहेंगे सर एग्जामिनर क्या सोच रहा है हमें क्या पता। बिल्कुल दोस्तों सही आंसर है, ये कंफ्यूजन क्रिएट करने वाले क्वेश्चन ऐसे नहीं पूछने चाहिए, जो फिक्स है उसके ऊपर बात करो ना आप। ये 2000 आप 16 17 की 18 की बात करोगे तो तब 7 थी, 19 की बात करोगे 9 थी, 19 के 20 की बात करोगे तो 8 हो गई, फिर वो डिपेंड करता है क्वेश्चन, ठीक है। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, पूछा जाएगा एग्जाम में तो आपको इस चीज के बारे में पता होना चाहिए, ठीक। चलिए आगे चलते हैं। आगे बोल रखा है देखो गुजरात के निकटवर्ती राज्य, क्या बोल रखा है, नेबरिंग कंट्री या नेबरिंग स्टेट पूछ रखा है किसका, गुजरात। तो अभी अभी हमने बात करी थी, कई बार आपसे पूछ लिया जाता है कि इस राज्य के पड़ोस में कौन कौन से राज्य हैं, तो पड़ोसी राज्य भी पूछ सकता है। तो फटाफट बताइए गुजरात के कौन कौन से पड़ोसी है, कौन कौन बच्चा बताएगा फटाफट, गुजरात का कौन पड़ोसी है भाई जल्दी से बताइए, हमारे गुजरात का कौन पड़ोसी है? ये है हमारा गुजरात, इधर वाला राज्य पड़ जाता है गुजरात, और इसका पड़ोसी यहां से अगर आप लाइन खींचने जाओगे तो यहां से इस प्रकार से ये पूरा पड़ जाता है गुजरात। गुजरात का पड़ोसी कौन कौन सा है? चलिए बच्चे कह रहे हैं सी, क्या है? राजस्थान है, मध्य प्रदेश। अरे छत्तीसगढ़ कहां से आ गया गुजरात का पड़ोसी? तुम्हारी ऐसी की तैसी हद है यार, तुम्हें छत्तीसगढ़ कहां ले गए? गुजरात का छत्तीसगढ़ कहां से हो गया? छत्तीसगढ़ तो गलत हो गया ना। अगला है महाराष्ट्र, बिल्कुल दोस्तों नीचे की तरफ महाराष्ट्र पड़ता है। मध्य प्रदेश बिल्कुल इधर पड़ता है, मध्य प्रदेश और राजस्थान इस तरफ पड़ता है, बिल्कुल दोस्तों। तो option number fourth is the right answer. क्या होगा? Fourth is the right answer. चलिए मैप पर ले चलता हूं। देखो छत्तीसगढ़, आप यहां पर जो एक टूट के बना था ना छत्तीसगढ़, ये मैप पुराना है कोई बात नहीं, ये इस पर ले गए। छत्तीसगढ़ कहां से हो गया गुजरात का? गुजरात का तो राजस्थान है, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र है। ये देखो ये है बाउंड्री लाइन, ठीक। थोड़ा सोच समझकर धैर्य से जवाब दो। गुजरात के पड़ोसी पूछे गए थे, गुजरात के पड़ोसी के पड़ोसी नहीं पूछे गए थे, तुम तो पड़ोसी के पड़ोसी बताने लग गए। चलिए आइए लाइन पे। अगला क्वेश्चन बोला गया है तमिलनाडु, यानी कि जो तमिलनाडु है उसके निकटवर्ती राज्य। लीजिए अब मुझे बताइए, अब हमारे भारत का जो नीचे वाला हिस्सा है, ये वाला जो हिस्सा है, यहां पर पड़ता है हमारा तमिलनाडु, ये है तमिलनाडु, ठीक है। इस तमिलनाडु के निकटवर्ती यानी कि पड़ोसी राज्य पूछे। अब दोबारा पड़ोसी के पड़ोसी मत बताने लग जाइएगा, नहीं तो पहुंच जाओगे अरब सागर में, डूब जाओगे, फिर मिलोगे नहीं, ठीक है। चलिए जल्दी से बताइए तमिलनाडु के पड़ोसी। मैंने मैप भी बना दिया आपको समझाने के लिए ताकि आप आराम से इजीली इस चीज को समझ सको। फटाफट बताइए कौन सा बच्चा बताएगा। चलिए बच्चे कह रहे हैं बी, आंध्र प्रदेश, केरला और कर्नाटका। देखिए दोस्तों ये है तमिलनाडु, बगल में जाओगे तो ये तो केरला तो सबसे पहले यहाँ पर पड़ता ही पड़ता है, बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यहां से आओगे तो लंबा सा हमारा आंध्र प्रदेश एपी पड़ता है और बगल में इसका कर्नाटका तो पड़ता ही है। इस हिसाब से आंध्र प्रदेश, केरला और कर्नाटका, समझदार हो गए हो सभी के सभी। थोड़ा सा टाइम लगता है, दस सेकंड ज्यादा लगेगा, कोई बात नहीं, लेकिन धैर्य से जवाब दो, ठीक है। मैप हमने पूरा समझा है अभी। चलिए मैप पर चलते हैं। देखिए बोला है तमिलनाडु, तमिलनाडु में देखोगे तो एक केरला है इसका पड़ोसी, कर्नाटक की बाउंड्री लग रही है और आंध्र प्रदेश की बाउंड्री लग रही है। तो इस हिसाब से तीनों के तीनों बिल्कुल ठीक थे, जिस जिस बच्चों ने लगाया बच्चों ने बिल्कुल करेक्ट लगाया, ठीक। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन लीजिए, मिजोरम के निकटवर्ती है प्रतिवेशी तीन राज्य। जल्दी से बताइए मिजोरम जो राज्य है उसके सराउंडिंग कौन कौन से तीन राज्य पड़ते हैं, फटाफट बताओ फटाफट। मिजोरम की बात करी गई है, अब मिजोरम के पड़ोसी राज्य कौन कौन से, जल्दी से बताओ। जब मैं आपको पढ़ा रहा था उस समय मैंने आपको मिजोरम बताया था, बिल्कुल नीचे की तरफ बताया था आपको, ठीक है। तो जल्दी से बताइए मिजोरम के पड़ोसी कौन कौन से तीन है। तीन ही पड़ोसी है, ज्यादा नहीं है, कहीं आप तीन से ज्यादा लगाने लग जाओ, ठीक है। चलिए जल्दी से बताइए।
फटाफट फटाफट। अगर देखो क्वेश्चन नहीं भी पता होता ना तो भी आप अपने ऑप्शन से ढूँढने की कोशिश कर सकते हो। क्या है, ऑप्शन से ढूँढने की कोशिश कर सकते हो, लेकिन आप सभी बच्चों को पता है, बहुत अच्छी बात है। देखो दोस्तों डी बिल्कुल ठीक था, कैसे सही है देखो मैं बताता हूँ। पहली बात तो पश्चिम बंगाल तो हटा ही दो, क्यों? क्योंकि पश्चिम बंगाल मिजोरम इस तरफ है, पश्चिम बंगाल इस तरफ है, बीच में आपका पूरा बांग्लादेश पड़ जाता है, खत्म। बिहार खत्म, बिहार खत्म, तो यहाँ से तीन ऑप्शन खत्म। तो डायरेक्टली अगर क्वेश्चन का आंसर नहीं भी पता हो तो भी आप ढूंढ सकते हो। कई बार सेवन सिस्टर में कंफ्यूजन होती है ना वो सात बहनों में, तो डायरेक्टली आप यहाँ से भी आंसर देख सकते हो, ठीक है। तो ये तीन स्टेट की, जो कि त्रिपुरा बगल में ही पड़ता है मिजोरम के, असम ऊपर की तरफ पड़ता है, मणिपुर भी इस तरफ को पड़ता है, इसलिए option number fourth is the right answer. जिस जिस बच्चों ने फोर्थ लगाया बच्चों ने बिल्कुल करेक्ट और बिल्कुल राइट आंसर लगाया, ठीक है। मैप पर ले चलता हूं, देखिए ये है देखो मिजोरम, ये है मिजोरम। मिजोरम के बगल में ये जो पिंक वाला देख रहे हो, मैंने क्या बताया था, ये बताया था मैंने त्रिपुरा। क्या बताया था मैंने आपको, ये त्रिपुरा बताया था। इधर आओगे बगल में ये वाला, तो मैंने क्या बताया था आपको, मणिपुर बताया था। क्या बताया था, मणिपुर बताया था। और ये असम तो अपना है ही। तो इस हिसाब से सीधी सी बात है, बाउंड्री टच हो रही है इनकी। तो जिस जिस बच्चों ने ऑप्शन नंबर फोर्थ लगाया वो बच्चों ने बिल्कुल करेक्ट आंसर लगाया, डी, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। हाँ, नेग्लेक्ट करके भी आंसर ढूंढ सकते हो दोस्तों। अगला क्वेश्चन बोला है कि हमारे देश के उन तीन राज्यों का समूह कौन सा है जिसके समुद्री, तो दोस्तों मैंने बोला आपका पश्चिम की तरफ आपका अरेबियन सी है, यानी कि आपका अरब सागर है, और पूर्व की तरफ बे ऑफ बंगाल है। तो इसने पूछा जिस समुद्र तट अरब सागर की तरफ पड़ता है। देखो दोस्तों पहला गुजरात पड़ता है, मैंने बात करी, दूसरा महाराष्ट्र पड़ता है, तीसरा गोवा पड़ता है, चौथा कर्नाटका पड़ता है और पांचवा केरला पड़ता है। तो कुल मिलाकर ये पांच ऐसे राज्य हैं जो कि आपका अरब सागर की तरफ पड़ता है। तो इस हिसाब से देखिए गुजरात ठीक है, महाराष्ट्र ठीक है, तमिलनाडु गलत हो गया, महाराष्ट्र ठीक है, कर्नाटका ठीक है, केरल ठीक हो गया। तो केरल भी इस तरफ पड़ता है, कर्नाटका भी इस तरफ पड़ता है, महाराष्ट्र भी इस तरफ पड़ता है, और इस हिसाब से आंध्र गलत हो गया और इस हिसाब से पश्चिम बंगाल गलत हो गया। तो ऑप्शन नंबर ए सही था ना दोस्तों, जिस जिस बच्चों ने ए लगाया वो सभी के सही बच्चों ने बिल्कुल करेक्ट और बिल्कुल राइट आंसर लगाया। हाँ जी दोस्तों, ए जिस जिस बच्चों ने लगाया था सभी के सही बच्चों ने बिल्कुल करेक्ट और बिल्कुल राइट आंसर लगाया, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। ये वाला क्वेश्चन वही वाली बात है गुजरात की, देखो सारे के सारे गुजरात हमने पढ़ा, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटका और साथ ही साथ में यहाँ पर आपका केरला हो गया। तो इस हिसाब से जो पांच राज्य हैं वो अरब सागर की तरफ पड़ते हैं। कहां पर? इस तरफ पड़ते हैं, पश्चिम की तरफ। चलिए आगे चलते हैं। आगे बोला गया है कि निम्नलिखित में से तीन राज्यों के उन समूह को चुनिए जिनके समुद्र तट बंगाली खाड़ी पर है। चलिए अब मुझे बताइए, ये देखो ये दोबारा मैप बना देते हैं।
ये है। अब पूछ रहा है कि इस तरफ किसकी के कौन कौन से राज्य पड़ते हैं, ये बंगाल की खाड़ी की तरफ। तो बंगाल की खाड़ी की तरफ हमने अभी बात करा था, पहला बंगाल पड़ता है यानी कि पश्चिम बंगाल, दूसरा ओडिशा पड़ता है, तीसरा आंध्रा पड़ता है और चौथा तमिलनाडु पड़ता है। तो कुल मिलाकर चार राज्य जो हैं वो पूर्व की तरफ यानी कि बंगाल की खाड़ी खाड़ी की तरफ पड़ते हैं। तो आंध्र ठीक है, पश्चिम ठीक है, केरला गलत हो गया, उड़ीसा ठीक है, तमिलनाडु ठीक है, आंध्र प्रदेश ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड, जिस जिस बच्चों ने ऑप्शन नंबर सेकंड लगाया वो सभी के सही बच्चों ने बिल्कुल करेक्ट और बिल्कुल राइट आंसर लगाया। हाँ जी भाई, सेकंड जिस जिस बच्चों ने लगाया बिल्कुल ठीक लगाया। जैसे कि ये मैप देखो, ये है दोस्तों बंगाल की खाड़ी, पहला हो गया आपका पश्चिम बंगाल, ओडिशा, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु, ये चार राज्य पड़ते हैं। इसके अलावा कोई राज्य नहीं है हमारा पूर्व की तरफ समुद्र तट सीमा से। ठीक है, चलिए आगे चलिए। अगला क्वेश्चन देखिए, बोल रखा है कि पहचानिए कि निम्नलिखित राज्यों में से किसकी एक दिशा में समुद्र है। लीजिए, इनमें से आपको वो बताना जिसकी समुद्री सीमा है। क्या है? समुद्री सीमा है। अभी अभी हमने बात करी थी दोस्तों, नौ राज्य ऐसे हैं पूर्व और पश्चिम में मिलाकर जिनकी समुद्री सीमा है। तो आप मुझे बताइए कौन सा है। देखिए, पहला गुजरात ठीक है, गोवा, महाराष्ट्र ठीक है, गोवा ठीक है, कर्नाटका ठीक है, केरला ठीक है, तमिलनाडु ठीक है, आंध्र प्रदेश ठीक है, पश्चिम बंगाल ठीक है, अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह। देखिए क्वेश्चन में बोल रखा है दोस्तों राज्यों की, किसकी? राज्यों की बोल रखा है, लेकिन अंडमान निकोबार तो क्या है अपना यूटी है, राज्य तो है नहीं। एक बार ऑप्शन को चेक कर लेते हैं, देन आगे चलेंगे। ठीक है, अगला गुजरात ठीक है, महाराष्ट्र ठीक है, गोवा भी ठीक है, कर्नाटका ठीक है, केरला भी ठीक है, बंगाल, पश्चिम बंगाल ठीक है, आंध्र प्रदेश ठीक है, तमिलनाडु ठीक है, ओडिशा ठीक है। तो इस हिसाब से ऑप्शन नंबर सेकंड बिल्कुल ठीक है। सारे के सारे राज्य, यहाँ पर ये जो था ना दोस्तों अंडमान एवं निकोबार समुद्री सीमा में ही है ये, लेकिन द्वीप है, छोटे छोटे हैं, यूटी है, तो इस हिसाब से गलत हो गया था। और वैसे ही आप आगे भी देखोगे तो कहीं ना कहीं कोई ना कोई गलती देखने को मिलेगी, जैसे कि मध्य प्रदेश कोई समुद्री सीमा नहीं है, आगे देखोगे तो मध्य प्रदेश गलत हो गया। तो इस हिसाब से भाई ऑप्शन नंबर सेकंड, ये नौ राज्य आपके ऐसे राज्य हैं जिनकी समुद्री सीमा पड़ती है पूरब नहीं तो पश्चिम साइड में। तो option number second is the right answer. जिस जिस बच्चों ने लगाया सेकंड, वो बच्चों ने बिल्कुल करेक्ट आंसर लगाया। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। ये वही मैप बोल रखा है, दोबारा समझाने की जरूरत तो है नहीं मुझे लगता है, हमने अच्छी तरीके से समझ लिया था मैप पर। ठीक, अगला क्वेश्चन बोला गया है कि तीन राज्यों का वह समूह जिनके किसी पर बंगाल की खाड़ी है कौन सा है। तो किसी पर नहीं होना चाहिए था, किस तरफ बंगाली खाड़ी की तरफ कौन से राज्य पड़ते हैं वो पूछा गया था। तो दोस्तों अभी अभी हमने बात करी थी बंगाली खाड़ी की तरफ चार राज्य पड़ते हैं, यह चुनने हैं तीन राज्य। तो तीन राज्यों की बात होगी तो महाराष्ट्र गलत हो गया, चलिए कोई नहीं, केरला गलत हो गया, चलिए कोई नहीं, साथ ही साथ में आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, ओडिशा बिल्कुल ठीक है क्योंकि केरला भी गलत है। इस हिसाब से ऑप्शन नंबर क्या होगा, third. Okay, option number third. जिस जिस बच्चों ने इसको ऑप्शन नंबर थर्ड लगाया वो सभी के सही बच्चों ने बिल्कुल करेक्ट और बिल्कुल राइट आंसर लगाया। ठीक है, तो ये तीनों के तीनों ऐसे हैं जो कि आपके बंगाल की खाड़ी की तरफ पड़ते हैं। ठीक, हाँ जी, चलिए वापस दोबारा समझने की जरूरत नहीं है, हमने अच्छे तरीके से समझा है कि पश्चिम बंगाल, ओडिशा, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु, ये चारों की चारों पड़ते हैं बंगाल की खाड़ी की तरफ। तीन पूछे तो, तो हमने तीन इसके आंसर दे दिए। ठीक, आगे चलते हैं। आगे बोला गया है कि तीनों राज्यों का ऐसा समूह जिनके किसी किनारे पर अरब सागर है। तो ऐसे आपके तीन राज्य चुनने हैं जिनके किनारों पर अरब सागर। तो अरब सागर यानी कि पश्चिम साइड, पश्चिम साइड यानी कि पांच राज्य, पांच राज्यों में से देख लीजिएगा, केरल ठीक है, कर्नाटका ठीक है, महाराष्ट्र ठीक है, तो यही ठीक है आंसर, आगे जो जाने की जरूरत ही नहीं थी। तो ऑप्शन नंबर ए पढ़ते ही हमें मिल गया। ए जिस जिस बच्चों ने लगाया बिल्कुल ठीक है, ये तो पश्चिम बंगाल की तरफ, उस तरफ और बे ऑफ बंगाल की तरफ पड़ता है ना, ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, तो इस हिसाब से तीन ऑप्शन गलत हो गए। ए जिस जिसने लगाया था बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर लगाया था। अभी अभी हमने बात करी थी ना दोस्तों, अरब सागर की तरफ पड़ता है गुजरात, महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटका और केरला, ये पांच राज्य ऐसे हैं जो कि अरब सागर की तरफ पड़ते हैं, पश्चिमी की तरफ पड़ते हैं। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। आगे बोला गया है नीचे दिए गए उन तीन राज्यों के समूह को चुनिए जिसकी सभी राज्यों की समुद्र तट अरब सागर पर है। लीजिए, अब बोल रखा है कि सभी की सभी सीमा जो है वो अरब सागर की तरफ है। तो अरब सागर अभी अभी हमने बात करी थी, क्वेश्चन कुछ भी पूछ रहा हो, उल्टा घुमा फिरा के कैसे भी पूछ रहा हो, आंसर बस आपका यही निकलेगा कि अरब सागर की तरफ कौन सा है। तो अरब सागर की तरफ देखो केरला ठीक है, कर्नाटका ठीक है, महाराष्ट्र ठीक है। चलिए आगे बढ़िए, option A is the right answer. ठीक है, ज्यादा समय नहीं देना हमें, आराम से करते हुए चलिए। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। आगे बोला है कि अरब सागर की तरफ कौन सा है, तो अरब क्वेश्चन बार बार रिपीट हो रहे हैं क्या भाई? अरब सागर की तरफ अभी तो बात करी हमने, क्वेश्चन रिपीट है, चलिए छोड़ दीजिए इसको, आगे चलते हैं। ये क्या है, नीचे दिए गए उन तीन राज्यों के समूह को चुनिए जिसमें सभी राज्यों की समुद्र तट बंगाली खाड़ी की तरफ है। तो कितनी बार पूछेगा भाई बंगाल की खाड़ी, ऑप्शन चेंज कर दिए क्या? चार में से इधर उधर घुमा के दे देगा, बंगाली खाड़ी की तरफ चार है तो चार में से उड़ीसा हो गया, आंध्र प्रदेश हो गया, तमिलनाडु गलत हो गया, तमिलनाडु गलत हो गया, तेलंगाना गलत हो गया, और ये भी गलत है भाई। ओके, तमिलनाडु क्यों गलत होगा? तमिलनाडु तो ठीक है, हम भी परेशान हो रहे हैं। तेलंगाना गलत है, तेलंगाना गलत है, पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु, केरला गलत है, तो ऑप्शन नंबर ए ठीक है इसका, ऑप्शन नंबर ए ठीक है। हम भी जल्दबाजी में उल्टे सीधे आंसर लगा रहे हैं। हाँ, ए बिल्कुल ठीक है, बंगाली खाड़ी की तरफ पूछा है तो आपसे बिल्कुल सही आंसर लगा। चलिए आगे चलते, आगे क्या पूछा है, बोला गया है कि हमारे देश के किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश की सीमा समुद्र तट अरब सागर से लगती है। लीजिए, अब आपसे एक ऑप्शन पूछा है, अलग नहीं पूछा। अब यहां पर देखो बोल रखा है साफ साफ, या तो राज्य है या फिर केंद्र शासित प्रदेश है। तो राज्य भी हो सकता है, केंद्र शासित प्रदेश भी हो सकता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो देखा जाए तो पुडुचेरी जो है हमारा केंद्र शासित प्रदेश है, लेकिन कहां तक पूछा है इसने, अरब सागर की तरफ, और पुडुचेरी लगता कहां है, तो बंगाली खाड़ी की तरफ, तो ये गलत हो गया।
ये भी लगता है बंगाली खाड़ी की तरफ, गलत हो गया। कर्नाटका जो लगता है और आंध्र प्रदेश, ये भी बंगाली खाड़ी की तरफ हो गया। तो option number second is the right answer. जिस जिस बच्चों ने लगाया कर्नाटका, बिल्कुल सही आंसर लगाया। यही हमारा केवल बचता है जो अरब सागर की तरफ है, ठीक है। तो कई बार वो ग्रुप में पूछ लेगा, कई बार वो अकेला पूछेगा, आंसर वही आपको देना है। पांच राज्य इधर है, चार राज्य इधर है, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। आगे चलें तो बोल रखा है कि भारत के किन राज्यों के समूह से कर्क रेखा गुजरती है। लीजिए, अब कर्क रेखा मैंने दोस्तों अभी अभी आपको बताया था कि भारत के बिल्कुल बीचों बीच से गुजरती है, जो कि आठ राज्यों से होकर निकलती है। अब आठ राज्य आप इस तरफ से याद रखिएगा तो बहुत आसानी होगी, और इस तरफ जाते ही चलिए, ठीक है, आराम से आप उसको ध्यान रख सकते हो। तो जल्दी से मुझे बताइए, जो कर्क रेखा है, जो कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है, वो हमारे भारत के किन राज्यों से होकर गुजरती है। नीचे चार ऑप्शन है, चार ऑप्शन में से बताइए आंसर कौन सा सही होगा, correct. Option number A, option number B, option number C या फिर ऑप्शन नंबर डी। कौन सा बच्चा बताएगा, फटाफट बताइए। निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा भारत का राज्य है जहां से कर्क रेखा होकर गुजरती है दोस्तों? ऑप्शन ए, बी, सी या फिर डी। चलिए सभी के सभी बच्चे कह रहे हैं बी। बी क्या है? छत्तीसगढ़, गुजरात और झारखंड। देखो दोस्तों, उत्तर प्रदेश गलत, उत्तर प्रदेश गलत, और साथ ही साथ में यहाँ पर क्या हो गया, ओडिशा, आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश गलत। तो इस हिसाब से ऑप्शन नंबर एक ही बचता है, झारखंड। तो जिस जिस बच्चों ने लगाया झारखंड, वो बच्चों ने बिल्कुल करेक्ट आंसर लगाया, ठीक है। तो कई बार आपको नहीं भी पता हो, थोड़े बहुत पता हो, आठ में से चार पांच पता हो, तो इजिली आप आंसर ढूंढ सकते हो। तो B is the correct and right option, ठीक। जैसे कि मैंने अभी अभी आपको बताया था, देखो ये है आपकी कर्क रेखा, बीचों बीच से गुजर रही है हमारे भारत से। बड़े में देखोगे तो देखो ये रहा, ये एक आर्टिफिशियल लाइन खींची हुई होती है, जो कि पूर्व साइड में दो राज्य, एक त्रिपुरा है और एक मिजोरम है, इससे होकर गुजरती है। इधर आओगे तो पश्चिम बंगाल हो गया, झारखंड हो गया, छत्तीसगढ़ हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, राजस्थान हो गया और गुजरात। कुल मिलाकर ऐसे हमारे भारत से ये होती हुई जाती है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। आगे बोला गया है कि कर्क रेखा निम्न में से किन भारतीय राज्यों से होकर गुजरती है। तो पहले आपके तीन राज्य हुए दिए थे, उनमें से चुनना था, और आपको कई बार ये पूरे के पूरे ऑप्शन दे दिए जाएंगे, तो इनमें से भी आप चुन सकते हो। तो जल्दी से बताइए कौन सा बच्चा बताएगा सही answer, option number A, option number B, option number C या फिर ऑप्शन नंबर डी। सिंपल सा क्वेश्चन है, कोई गलत नहीं होनी चाहिए आपकी किसी भी प्रकार की। जल्दी से बताइए, option A, option B, option C या फिर ऑप्शन नंबर डी, कौन सा बच्चा बताएगा? अब देखो छांटते हुए चल सकते हो आराम से, जहां जहां कोई कोई गलती हो आराम से छांटिए और निकल जाइए। जैसे कि देखो यहाँ दे रखा महाराष्ट्र, कहां से आ गया महाराष्ट्र, छांट दीजिए, ठीक है। वहीं पर ही आप आगे चलोगे तो और कुछ दिख रहा है ऐसा जो अलग से छांटता हुआ दिखाई दे रहा हो, ठीक है। जल्दी से बताइए फटाफट, जो अलग से ही दूर से ही दिख जाता है, देखो दूर से ही दिख रहा है बिहार, मतलब दूर से ही चमक जाता है वो ऑप्शन, ठीक है। चलिए पूर्व साइड से हम याद करते हुए चलते हैं। गुजरात से गुजरता है, बिल्कुल ठीक है। फिर थोड़ा सा राजस्थान से होकर गुजरेगा, फिर ठीक है। फिर मध्य प्रदेश से होकर गुजरेगा, बिल्कुल ठीक है। मध्य प्रदेश के बगल में छत्तीसगढ़ है, उससे होकर गुजरेगा, ठीक है। झारखंड से होकर गुजरता है, फिर पश्चिम बंगाल, फिर त्रिपुरा और फिर मिजोरम। तो इस हिसाब से option number second is the right answer. जिस जिस बच्चों ने सेकंड लगाया वो सभी के सभी बच्चों ने बिल्कुल करेक्ट और बिल्कुल राइट आंसर लगाया, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड जिस जिस बच्चों ने लगाया बिल्कुल करेक्ट और राइट आंसर लगाया। अभी अभी हमने मैं पूरा अच्छे से समझा था, दोबारा समझने की जरूरत नहीं है आप सभी बच्चों को, ठीक है। ध्यान रखिएगा ओडिशा काफी नीचे आ जाता है, उससे होकर नहीं गुजरता है, ठीक। आगे चलते, आगे बोल रखा है क्या, बोल रखा है कि भाई अजय भोपाल में है और उसे गैंगटॉक और पौंडीचेरी के सम्मेलन में उपस्थित होना है। जहां पर आज जहां पर अजय है वहां से गैंगटॉक और पुडुचेरी की क्या स्थिति। लीजिए अब सीधी सी बात है, जहां हमने मैप में राज्य ढूंढे थे ना, कौन कौन से राज्य कहां कहां पर है, उससे आपको जानकारी मिलेगी। अब यहां देखो बोल रखा है किसके बारे में, गैंगटॉक के बारे में। तो गैंगटॉक कहाँ है, तो सिक्किम में। जल्दी से बताइए मुझे सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन ए, बी, सी या फिर डी। कौन सा बच्चा बताएगा, फटाफट बताइए इसका सही आंसर। चलिए कुछ बच्चे इसका आंसर सी लगा रहे हैं और कुछ बच्चे इसका डी लगा रहे हैं, कोई बात नहीं, देखे समझते हैं। बात करें तो ये बोल रहा है भोपाल में। पहले हम वैसे सॉल्व करते हैं जैसे हमें एग्जाम में सॉल्व करना है, क्योंकि एग्जाम में हमें मैप नहीं मिलेगा, मैप खुद ही बनाना पड़ेगा अपने माइंड में। तो देखो ये है मध्य प्रदेश भोपाल, मुझे पता है यहाँ पर बीचों बीच पड़ता है। उसके बाद बोल रहा है उसे गैंगटॉक जाना है, गैंगटॉक यानी कि इस तरफ पड़ता है चोटी पर सिक्किम में। और फिर उसके बाद में तमिलनाडु में जाना है यानी कि पुडुचेरी, यानी कि इस तरफ पड़ता है। तो इस हिसाब से भाई पहले वो बोल रहा है अजय वह गैंगटॉक से पुडुचेरी क्या स्थिति है, तो पहले वो गैंगटॉक की स्थिति पूछ रहा है और फिर वो पुडुचेरी की स्थिति पूछ रहा है। तो यहाँ लगाइए प्लस का साइन, ये हो गया ईस्ट, ये हो गया वेस्ट, ये हो गया नॉर्थ और ये हो गया साउथ, मैंने आपको अभी अभी बताया था। तो ये दोस्तों ये वाली स्थिति कौन सी होगी, तो ये होगी नॉर्थ ईस्ट। नॉर्थ ईस्ट पहले वो कहाँ देख रहा है, तो वो उत्तर पूर्व में देख रहा है, नॉर्थ ईस्ट में देख रहा है। तो नॉर्थ ईस्ट इधर भी है इधर भी है, तो ये दो ऑप्शन तो खत्म हो गए। फिर वो क्या देख रहा है, तो साउथ ईस्ट देख रहा है। कहाँ देख रहा है, साउथ ईस्ट देख रहा है। तो साउथ ईस्ट कहाँ है, ये ये वाला, ये वाला। तो ऑप्शन नंबर थर्ड, जिस जिस बच्चों ने इसको ऑप्शन नंबर थर्ड लगाया वो बच्चों ने बिल्कुल करेक्ट और बिल्कुल राइट आंसर लगाया। कहाँ देख रहा है वो, उत्तर पूर्व और दक्षिण पूर्व में देख रहा है, ठीक। ऐसे समझ में नहीं आया हो किसी बच्चे को, ये तो मैप मेरे माइंड में था इसलिए मेरे को पता है, आपको समझाने के लिए मैप पर ले चलता हूँ। देखिए ये है मैप, मैप में जाओगे तो दोस्तों ये देखो ये है मध्य प्रदेश, क्या है ये, ये पूरा का पूरा क्या है, मध्य प्रदेश है।
ठीक है, यहां पर पड़ता है भोपाल, अजय जो है यहां पर है, ठीक है। अब वो बोल रहा है कि सिक्किम, सिक्किम में ये रहा, ये है गैंगटॉक, पहले उसके सम्मेलन यहां जाना है और फिर वो पुडुचेरी वाले सम्मेलन यहां जाना है उसको। तो इस हिसाब से जो बच्चा है वो कहाँ देखेगा, तो पहले उसे जाना है गैंगटॉक की तरफ, तो गैंगटॉक देखो इस तरफ और ये वाला जो है इस तरफ है। इस हिसाब से अगर यहां पर आप प्लस का साइन लगाओगे ना यूं, तो क्या हो गया है, ये नॉर्थ ईस्ट हो गया और ये साउथ ईस्ट हो गया। तो इस हिसाब से north east to south east देख रहा है वो, पहले उस तरफ देख रहा है फिर इस तरफ देख रहा है। तो इस हिसाब से जिस जिस बच्चे ने north east to south east लगाया था वो बच्चों ने बिल्कुल करेक्ट और सही आंसर लगाया था, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या बोला है, यदि आप भारत के मानचित्र पर कोलकाता यानी कि पश्चिम बंगाल की राजधानी से चंडीगढ़ तक कोई सरल रेखा खींचे तो कोलकाता के सापेक्ष चंडीगढ़ की दिशा होगी। तो लीजिए फिर वही क्वेश्चन है आपका, तो जल्दी से मुझे बताइए कौन सी दिशा होगी, option A, option B, option C या फिर ऑप्शन नंबर डी। कौन सा बच्चा बताएगा जल्दी से बताइए फटाफट, जल्दी से बताइए कौन सा बच्चा बताएगा सही answer. Option number A, option number B, option number C या फिर ऑप्शन नंबर डी। कौन सा बच्चा बताएगा तेजी नाल बताइए दोस्तों, इसका आंसर करेक्ट कौन सा बच्चा बताएगा फटाफट। चलिए कुछ बच्चे यहाँ डी लगा रहे हैं, कुछ बच्चे बी लगा रहे हैं और कुछ बच्चे यहाँ सी लगा रहे हैं। चलिए तो देखो दोस्तों क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। पहला बोल रहा है कि भारत के मानचित्र पर कोलकाता यानी कि पश्चिम बंगाल की राजधानी है, तो पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता यहाँ है, ठीक है, और वहां से जाना उसे चंडीगढ़। कहाँ जाना है? चंडीगढ़। तो चंडीगढ़ दोस्तों देखा जाए तो यहाँ कोई सरल रेखा खींची जाए, मतलब ऐसी एक लाइन खींची जाए, सरल रेखा खींच दी हमने, तो कोलकाता के सापेक्ष चंडीगढ़ की दिशा क्या है? तो कोलकाता से आपको देखना है यानी कि इस तरफ, ठीक है। तो यहाँ पर लगाइए प्लस का साइन, ये हो गया ईस्ट, ये हो गया वेस्ट, ये हो गया नॉर्थ और ये हो गया साउथ। तो ये कहाँ देख रहा है? तो ये नॉर्थ वेस्ट की तरफ देख रहा है। कहाँ देख रहा है? नॉर्थ वेस्ट की तरफ देख रहा है। तो नॉर्थ वेस्ट की तरफ देख रहा है तो कहाँ हो गया? ऑप्शन नंबर डी। तो ऑप्शन नंबर डी जिस जिस बच्चों ने लगाया उत्तर पश्चिम, वो बच्चों ने बिल्कुल सही आंसर लगाया। सी कहाँ से हो जाएगा? उत्तर पूर्व कैसे हो जाएगा मेरे भाई? उत्तर पूर्व तो इस तरफ आ जाएगा ना, यहां देख रहा है। अच्छा आपने इधर से लगा दिया चंडीगढ़ से, अब चंडीगढ़ से नहीं लगाना था, कोलकाता के सापेक्ष बोला, मतलब कोलकाता की ओर से देखना था आपको। जिसके सापेक्ष बोल रहा हो तो उसकी ओर से देखना होता है। कोलकाता के सापेक्ष बोल रहा था कोलकाता की ओर से देखिए, चंडीगढ़ के सापेक्ष बोलता तो चंडीगढ़ की ओर से देखना होता, ठीक है। चलिए मैप में देखते हैं कैसे। तो मैप में आइए, मैप में देखें तो ये देखो यहां पर आता कलकत्ता और यहां पर आता आपका चंडीगढ़। इस हिसाब से ऐसी एक लाइन खींचनी थी और ये रहा, ये ईस्ट, ये वेस्ट, ये नॉर्थ और ये साउथ। तो देख सकते हो नॉर्थ वेस्ट की तरफ जा रहा है, इस तरफ देखना हमें, ठीक है। तो आपको अपने मन में मैप बना के रखना पड़ेगा, तभी आप इसका आंसर दे पाओगे, ठीक। आगे चलते हैं। आगे क्या बोल रखा है? बोल रखा है कि वलसाड़ शहर हैदराबाद शहर तेलंगाना राज्य के सापेक्ष किस दिशा में? लीजिए, अब बोल रखा है कि वलसाड़ शहर, वलसाड़ कहां पर है? तो वलसाड़ भाई गुजरात में है, और हैदराबाद शहर तेलंगाना के सापेक्ष कौन सी दिशा है? चलिए चलिए जल्दी से बताइए सही आंसर क्या होगा। एक बच्चा कह रहा है सर बफरिंग हो रही है। नहीं भाई, बफरिंग नहीं हो रही है, आपका नेट प्रॉब्लम होगा। यहाँ से बिल्कुल प्रॉपर क्लास चल रही है, मैं क्लास को खुद भी देख रहा हूँ, कोई प्रॉब्लम आएगी तो मैं आपको बता ही दूंगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। चलिए जल्दी से बताइए सही आंसर क्या होगा, जल्दी से बताइए कौन सा बच्चा बताइए सही आंसर, ऑप्शन ए बी सी या फिर डी, जल्दी से बताइए। चलिए कुछ बच्चे इसका डी लगा रहे हैं, कुछ बच्चे सी लगा रहे हैं। चलिए देखते हैं। क्वेश्चन में बोला है कि वलसाड़ शहर, वलसाड़ शहर मान लो यहाँ पर है, ठीक है, और हैदराबाद तेलंगाना, हैदराबाद तेलंगाना यहाँ पर है। और क्या बोल रखा है, हैदराबाद शहर तेलंगाना राज्य के सापेक्ष किस दिशा में है? तो वलसाड़ शहर हैदराबाद शहर तेलंगाना राज्य के सापेक्ष, तो तेलंगाना राज्य के सापेक्ष बोल रहा है, तो एक सरल रेखा खींची हमने और यहां से हमने यहां देखा और लगाया यहां पर प्लस का साइन। तो दोबारा ये कहाँ देख रहा है, तो ये हो गया नॉर्थ और ये हो गया वेस्ट, तो नॉर्थ वेस्ट की तरफ देख रहा है। नॉर्थ वेस्ट कहाँ है? ऑप्शन नंबर डी है दोबारा, तो ऑप्शन नंबर डी, जिस जिस बच्चों ने डी लगाया वो बच्चों ने बिल्कुल करेक्ट और बिल्कुल राइट आंसर लगाया। कैसे, मैप पर आइए, मैप में देखो तो क्या बोल रहा था ये, हैदराबाद, हैदराबाद यहाँ पर है तेलंगाना राज्य में, और वलसाड़ यहाँ पर है गुजरात राज्य में। एक सरल रेखा खींची, यहाँ पर प्लस का साइन लगाया, ये ईस्ट, नॉर्थ, वेस्ट और साउथ, तो ये नॉर्थ वेस्ट हो गया, तो नॉर्थ वेस्ट यानी कि ऑप्शन नंबर डी। जिस जिस बच्चों ने डी लगाया बच्चों ने बिल्कुल करेक्ट आंसर लगाया, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। आगे बोला है कि मान लीजिए आप मध्य प्रदेश में हैं और इस राज्य के सापेक्ष किस दिशा में हमारे देश की सर्वाधिक घने जंगल। लीजिए अब देखो दोस्तों, अब आपको मैप में ध्यान रखना पड़ेगा कि मैप में हमारे सर्वाधिक घने जंगल किस तरफ पड़ते हैं। तो देखा जाए तो मैप में पहले मुझे ये बताइए सर्वाधिक घने जंगल हमारे भारत में किस राज्य में, पहले इस क्वेश्चन का आंसर दीजिए, तभी आप इसका आंसर लगा पाओगे। भारत में अगर जंगलों की बात करी जाए तो सबसे ज्यादा घने घने जंगल कहाँ पड़ते हैं, जल्दी से बताइए। Option number A, option number B, option number C या फिर ऑप्शन नंबर डी। जल्दी से बताइए कौन सा बच्चा इसका सही आंसर बताएगा। घने जंगल कहाँ पड़ते हैं, किस तरफ पड़ते हैं, जल्दी से बताइए दोस्तों। ऑप्शन ए, बी, सी या फिर डी। पहले मुझे ये आंसर बताइए घने जंगल किस तरफ पड़ते हैं, और बाद में यहाँ पर एक बच्चा जो है घने जंगल फैला रहा है, उसको मैं जरा देखूं एक बार कौन है वो।
ठीक है, चलिए जल्दी से बताइए। एक बच्चा कह रहा है सर बहुत रुक रहा है। भाई यहाँ से नहीं रुक रहा है, यहाँ से वीडियो प्रॉपर चल रही है आपकी, यहाँ पर दिक्कत होगी। चलिए, कुछ बच्चे कह रहे हैं एमपी में, कुछ बच्चे कह रहे हैं असम में, कुछ बच्चे कह रहे हैं उत्तराखंड में, और कुछ बच्चे कह रहे हैं अरुणाचल प्रदेश में। तो दोस्तों घने जंगलों की बात करी जाए तो वो है हमारे अरुणाचल प्रदेश में। कहाँ पर है? अरुणाचल प्रदेश में। अब ये बच्चा जो है मेघा मध्य प्रदेश के अंतर्गत है, तो मध्य प्रदेश हमारा यहाँ पर है और घने जंगल जो है अरुणाचल प्रदेश है यहाँ पर। तो इस हिसाब से इसको इस तरफ देखना पड़ेगा, इसी तरफ देखना है ना भाई, सापेक्ष देख लो। मध्य प्रदेश में तो इस राज्य के सापेक्ष, मान लीजिए आप मध्य प्रदेश में और इस राज्य के सापेक्ष, ओके मध्य प्रदेश से ही देखना है तो अरुणाचल प्रदेश की ओर देखना पड़ेगा। तो इस हिसाब से प्लस का साइन लगाइए, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ और साउथ। तो इस हिसाब से नॉर्थ ईस्ट वाला जो राज्य होगा वो सबसे ज्यादा घने राज्य है। तो नॉर्थ ईस्ट कहाँ पर है? ये रहा ऑप्शन नंबर सेकंड। जिस जिस बच्चों ने ऑप्शन नंबर सेकंड लगाया वो बच्चों ने बिल्कुल करेक्ट और राइट आंसर लगाया। ठीक है, जैसे कि ये देखो, ये मैप है आपके ईवीएस की बुक में ही दिया हुआ है। अब देखो यहाँ पर जितना ज्यादा डार्क है ना उतने ही ज्यादा घने जंगल, और जहां लाइट है वहां कम घने जंगल है। जैसे कि यहाँ देखो लाइट है तो कम घने जंगल है, और सबसे ज्यादा अगर मैप में देखा जाए तो सबसे ज्यादा घने जंगल किस तरफ देखने को मिल रहे हैं, तो सबसे ज्यादा घने जंगल देखो यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं, देख सकते हो सबसे ज्यादा घने जंगल है इस तरफ। तो इसलिए मध्य प्रदेश से देखना था उसको इस तरफ, और यहाँ पर लगाना था प्लस का साइन। ये हो गया ईस्ट, ये हो गया नॉर्थ, ये हो गया वेस्ट और ये हो गया साउथ। ठीक है, तो इस हिसाब से ऑप्शन नंबर जिस जिस बच्चों ने लगाया बच्चों ने बिल्कुल सही आंसर लगाया। चलिए आगे चलते हैं। आगे बोल रहा है यदि आप भारत के मानचित्र पर कोई सरल रेखा खींचे जो भारत की राजधानी और पश्चिम बंगाल की राजधानी को क्या करती हो, मिलाती हो, तो नई दिल्ली के सापेक्ष कोलकाता की दिशा होगी। तो नई दिल्ली के सापेक्ष बोला है इसने, तो कहां मिलाना भाई? भारत की राजधानी दिल्ली ये रहा, और कलकत्ता पश्चिम बंगाल की राजधानी ये रहा, और किसके सापेक्ष? दिल्ली के सापेक्ष। एक सरल रेखा खींचो, यहां से देखो, ये हो गया ईस्ट, ये हो गया आपका साउथ, ये नॉर्थ और ये वेस्ट। तो कहां देख रहा है ये? साउथ ईस्ट देख रहा है। कहां देख रहा है? साउथ ईस्ट देख रहा है। तो साउथ ईस्ट कहां है? साउथ ईस्ट है ऑप्शन नंबर ए। तो जिस जिस बच्चों ने इसका ऑप्शन नंबर ए लगाया वो बच्चों ने बिल्कुल करेक्ट और बिल्कुल राइट आंसर लगाया। ठीक है, तो जिस जिस बच्चों ने ए लगाया वो बच्चों ने बिल्कुल करेक्ट और बिल्कुल राइट आंसर शुरू कर दिया। ठीक है, टेंशन ना लो, मैथ रीजनिंग की क्लास जल्दी स्टार्ट कर दी जाएगी, आप आराम से पढ़िए और आराम से उसको करते हुए चलिए। चलिए देखो दोस्तों, ये है दिल्ली, भारत की राजधानी, और ये है कलकत्ता, बिहार, पश्चिम बंगाल की राजधानी। इस तरफ से आपको इस तरफ देखना था, तो डायरेक्टली लाइन खींची, ये ईस्ट, ये नॉर्थ, ये वेस्ट और ये साउथ। तो ये क्या हो गया, साउथ ईस्ट हो गया। तो जिस जिस बच्चों ने साउथ ईस्ट लगाया वो बच्चों ने बिल्कुल करेक्ट आंसर लगाया, ऑप्शन नंबर ए। ठीक, चलिए आगे चल। आगे बोला है यदि कोई व्यक्ति मुंबई महाराष्ट्र से चंडीगढ़ भारत का केंद्र शासित प्रदेश तक सबसे छोटे रेल मार्ग से होकर रेलगाड़ी द्वारा यात्रा तय करे तो कौन से राज्य से उसे गुजरना नहीं होगा। तो सबसे छोटे राज्य से गुजरने की बात करी गई है। तो देखो दोस्तों साफ सी बात है, इसको आप मैप पर समझने की कोशिश करो, ठीक है, क्योंकि सीधी सी बात है वो पंजाब से होकर नहीं गुजरेगा क्योंकि पंजाब के किनारे ही नहीं आता है। तो option number second is the right answer. कैसे, चलिए देखते हैं मैप पर। देखो दोस्तों इसने कहा बोल रखा है, ओके, यदि कोई व्यक्ति मुंबई महाराष्ट्र से चंडीगढ़ भारत के केंद्र शासित प्रदेश तक छोटे रेल मार्ग, ओके मैं सोचा यहां से जा रहा, मुंबई से जा रहा है वो, चलिए मुंबई से जा रहा है मतलब यहां से, ठीक है, और जाना कहाँ है उसको, यहां जाना, चंडीगढ़, बिल्कुल कोने पर है। तो जब ये यहां से निकलेगा तो सबसे छोटे राजमार्ग से देखा जाए तो ये यहां से पहुंच जाएगा। तो इसमें देखो दोस्तों जाएगा, देखा जाए तो महाराष्ट्र तो है ही, गुजरात भी है, राजस्थान भी है, साथ ही साथ में हरियाणा भी है, ठीक है। तो इन राज्य से होकर इसको गुजरना पड़ेगा। तो डायरेक्टली देखो हरियाणा भी आ रहा है, राजस्थान भी आ रहा है, गुजरात भी आ रहा है, तो पंजाब फिर भी ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी ही बिल्कुल ठीक होगा इसका, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। आगे बोल रखा है कि हमारे देश की राजधानी की स्थिति के सापेक्ष हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला और मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल क्रमांश स्थित है। तो इस सारे के सारे मैप वाले क्वेश्चन मैंने एक जगह कर दिए, ट्रेन वाले एक जगह और बाकी एक जगह। आराम से आपको समझ में आ जाएगा, दिक्कत मत लीजिएगा, ठीक है। एक बच्चा बोल रहा है सर मैथ में प्याजे वाले क्वेश्चन करवा दोगे, बहुत प्रॉब्लम हो रही है। बिल्कुल करवा देंगे, क्यों नहीं करवाएंगे डियर, कैसी बात कर दी आपने। एक बच्चा कह रहा है सर हरियाणा टेट का ईवीएस सॉल्व करवा दीजिए। बिल्कुल दीपेश जी टेंशन ना लो, एक दिन मैं आपका हरियाणा टेट का ईवीएस सॉल्व करवा दूंगा, ओके। चलिए सर डीएलएड वाले केवीएस फॉर्म फिल कर सकते हैं, अगर आप पास आउट है तो फॉर्म फिल कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक। चलिए क्वेश्चन पे आइए वापस, देखते हैं क्या है। पीडीएफ शेयर करवा दूंगा, टेंशन ना लो दोस्त, पीडीएफ टेलीग्राम पर डलवा दूंगा, वहां से डाउनलोड कर लीजिएगा। देखिए बोल रखा है कि हमारे देश की राजधानी की स्थिति के सापेक्ष हिमाचल प्रदेश, हमारे देश की राजधानी यानी कि दिल्ली, ये रहा। और फिर क्या बोल रहा है, हिमाचल प्रदेश की राजधानी यानी कि ऊपर जाना भाई, इसको ऊपर ही है बिल्कुल। और फिर मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल यानी कि नीचे, ये सही है, मतलब सर पैर ऊपर नीचे कर लिए इसने तो। तो पहले ये गया इधर, फिर ऊपर लौट के आया इधर। तो इस हिसाब से इसकी स्थिति क्या होगी, तो पहले ये गया नॉर्थ में, फिर गया ये साउथ में, तो नॉर्थ टू साउथ होगी इसकी दिशा।
ठीक है, उत्तर से दक्षिण की ओर। जिस जिस बच्चों ने नॉर्थ टू साउथ लगाया वो बच्चों ने बिल्कुल करेक्ट आंसर लगाया। Option number first is the right answer. कैसे होगा समझते हैं मैप पर। तो देखो दोस्तों, पहले ये बोल रहा है दिल्ली, ये रहा दिल्ली। फिर बोल रहा है हिमाचल प्रदेश की मनाली राजधानी, यहाँ पहले यहाँ गया, ठीक है। फिर बोल रहा है मैं भोपाल गया, यानी कि यहाँ, तो यहाँ से वापस यहाँ आएगा। तो इस हिसाब से ऊपर नीचे ही तो नाप तोली कर रहा है, और यही हमने मैप में भी बनाया था। तो इस हिसाब से ऑप्शन नंबर फर्स्ट जिस जिस बच्चों ने लगाया बच्चों ने बिल्कुल सही आंसर लगाया, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन। अगला बोला है कि शिमला हिमाचल प्रदेश में रहने वाला कोई व्यक्ति पहले भोपाल मध्य प्रदेश का भ्रमण करना चाहता है और इसके पश्चात गांधीनगर गुजरात जाना चाहता है, तो उसकी यात्रा की दिशा होगी पहले। तो जल्दी से बताइए क्या दिशा होगी, फटाफट बताइए, फटाफट बताइए। थैंक यू अंजलि जी, फटाफट बताइए। शिमला का कोई व्यक्ति है, चलिए सॉल्व करते हुए चलते हैं, आराम से आप भी बताते हुए चलिएगा। क्या बोल रहा है, शिमला हिमाचल प्रदेश में कोई रहने वाला व्यक्ति है, तो हिमाचल प्रदेश यहां पर है, ठीक है। आगे बोल रहा है कि रहने वाला कोई व्यक्ति है, पहले भोपाल मध्य प्रदेश जाता है, मत, मतलब नीचे आ रहा है, भोपाल मध्य प्रदेश, हम इसे नीचे ले आते हैं, ठीक है। फिर क्या कह रहा है, और फिर इसके पश्चात वो गांधी धाम गुजरात, गांधीनगर गुजरात की तरफ, यानी कि इस तरफ आना चाहता है, ठीक है। तो इसकी जाने की दिशा क्या होगी, यात्रा की दिशा क्या होगी, तो पहले गया ये साउथ और फिर गया ये वेस्ट, तो साउथ टू वेस्ट होगी। तो इस हिसाब से साउथ टू वेस्ट कहाँ है, ये रहा ऑप्शन नंबर थर्ड। जिस जिस बच्चों ने ऑप्शन नंबर थर्ड लगाया वो बच्चों ने बिल्कुल करेक्ट और राइट आंसर लगाया, ठीक है। देख सकते हो मैप में ऐसा ही बनेगा। अब वापस चलते हैं अपने मैप के ऊपर ताकि आप समझ सको। तो देखो दोस्तों, ये है हिमाचल प्रदेश शिमला, यहां पर है। यहां से आना चाहता है कहां पर, मध्य प्रदेश भोपाल, ये है, ये है मध्य प्रदेश भोपाल, तो ये नीचे आएगा करेक्ट। और फिर उसके बाद में गांधीनगर जाएगा, यानी कि गुजरात जाना चाहता है, ये यहां से यूं। तो ये दिशा आप सभी बच्चों को पता है, यहाँ प्लस का साइन लगाओ, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ और साउथ, तो ये कहाँ गया पहले साउथ, यहाँ प्लस का साइन लगाओ तो ये हो गया आपका वेस्ट, तो कहाँ जा रहा है ये वेस्ट, तो साउथ टू वेस्ट। इस हिसाब से आप डायरेक्टली आंसर निकाल सकते हो, ठीक है। तो जिस जिस बच्चों ने ऑप्शन नंबर थर्ड लगाया वो बच्चों ने बिल्कुल सही आंसर लगाया, ठीक है। चलिए आगे चल। आगे बोला है यदि आप भारत के मानचित्र पर किसी सरल रेखा ए बी कोलकाता पश्चिम बंगाल की राजधानी को बिंदु ए पर है से पुडुचेरी जो बिंदु बी पर ठीक दक्षिण में है तक खींचे तो बिंदु बी के सापेक्ष बिंदु ए की दिशा क्या होगी। लीजिए जल्दी से बताइए, क्वेश्चन को पढ़ना है और जो बोल रहा है केवल वो करते हुए चलना है, ठीक है। जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए फटाफट। अरे मैं क्यों गुस्सा हूंगा, ना मैं पेड वालों से गुस्सा हूं ना मैं फ्री वालों से गुस्सा हूं, कोई किसी से कोई गुस्सा नहीं है, कोई दिक्कत वाली बात थोड़ी है यार, आराम से पढ़ते हुए चलो, क्या दिक्कत आ रही है।
वही जिस चैनल पर आकर धूम मचता है। <laughs> कौन सा चैनल पर धूम मचा रहे हो भाई? चलिए क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। देखिए दोस्तों, एक सरल रेखा खींची आपने ए और बी, हमें नहीं खींचनी है, जो ये बोल रहा है केवल वो करना है, ठीक है। हमने एक भारत के मानचित्र पर सरल रेखा खींची, नहीं खींच रहे, छोड़ो ए और बी। कलकत्ता पश्चिम बंगाल की राजधानी जो कि बिंदु ए पर है। चलिए कलकत्ता की राजधानी बिंदु ये लगा दीजिए, यहाँ पर है, ए पर है ये, ठीक है। आगे बोल रहा है कि ये पुडुचेरी जो कि ठीक दक्षिण में है और वो बिंदु बी पर है। तो पुडुचेरी अगर आप यहाँ से खींचोगे तो नीचे तमिलनाडु पर है, तो यहाँ पर हमने खींची एक लाइन, ये बी है, ठीक है, क्योंकि इसी तरफ मैप में आता है। और खींचे तो आपसे बोल रहा है कि तक खींचे तो बिंदु बी के सापेक्ष, बिंदु बी के, बी की ओर से देखना है, मतलब ऐसे। अब ऊपर की तरफ देखना है आप लोगों को, तो यहाँ पर प्लस का साइन बनाइए, ये ईस्ट हो गया, ये आपका नॉर्थ हो गया, तो नॉर्थ ईस्ट की तरफ देख रहा है ये, नॉर्थ ईस्ट देख लो कहां पर है, नॉर्थ ईस्ट ये रहा, ऑप्शन नंबर डी। जिस जिस बच्चे ने ऑप्शन नंबर डी लगाया, बच्चे ने बिल्कुल करेक्ट और बिल्कुल राइट आंसर लगा, बहुत बढ़िया, सभी बच्चे बिल्कुल करेक्ट आंसर लगा रहे हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। चलिए मैप पर चलते हैं, समझाता हूं मैप पर। देखिए कलकत्ता ये रही, ये इसने बोला पॉइंट ए है, हमने मान लिया। फिर बोल रहा है पुडुचेरी, ये है दक्षिण में, ये है पॉइंट बी, मान लिया। अब बोल रहा है एक सरल रेखा खींचो, इसके बीच में अगर हम सरल रेखा खींचे तो ये राम ने एक सरल रेखा खींच दी। और बोल रहा है कि बिंदु बी की ओर से देखे तो बिंदु बी की ओर से हम देख रहे हैं, लीजिए यहाँ पर प्लस का साइन बनाइए, ये ईस्ट है, ये वेस्ट है, ये नॉर्थ है, ये साउथ है, तो नॉर्थ ईस्ट सीधी सीधी सी बात है, यही चित्र हमने यहाँ बनाया था, ठीक है, क्योंकि मैप मेरे माइंड में है, मुझे पता है कौन सा स्टेट कहाँ है और उसी हिसाब से हम लाइन बनाते हुए चल रहे हैं, ठीक है, जिसके सापेक्ष बोल रहा है उसकी ओर से देखना है। अगला क्वेश्चन, भोपाल बेंगलुरु, बेंगलुरु कहाँ है? कर्नाटका के, के ठीक उत्तर में है तथा गांधीनगर भोपाल के ठीक पश्चिम में है। गांधीनगर के सापेक्ष बेंगलुरु की दिशा लीजिए। सिंपल सा क्वेश्चन है, जोन जोन सा ये बोलता जा रहा है वो वो करते हुए चलो, अपने माइंड से कुछ नहीं करना, जो ये क्वेश्चन में बोल रहा है ना केवल वो करते हुए चलो, अपने आप आंसर आपको मिल जाएगा, ठीक है। जो ये क्वेश्चन में बोल रहा हूँ केवल हमें वो करना है और कुछ नहीं करना है दोस्तों। एक बच्चा बोल रहा है कि सर आज का क्लास बहुत ही हार्ड लगा। अरे सिंपल क्वेश्चन है यार, कोई हार्ड नहीं है, कोई दिक्कत आ रही है तो पूछो उस चीज को। नाम है इनका एटीट्यूड गर्ल, अच्छा कोई बात नहीं, अच्छा नाम है आपका। जल्दी से बताइए सही आंसर क्या होगा। <laughs> Roli Yadav, thank you dear. Sir आप थक गए हैं, कोई नहीं डियर, आज हम डिस्टेंस एंड डायरेक्शन पूरा खत्म करके ही मानेंगे। डिस्टेंस एंड डायरेक्शन छोड़ना नहीं है आज। 2021-20 में जितने क्वेश्चन पूछे गए थे सारे के सारे फिनिश करने हैं आज। आप थक गए हो, थोड़ी देर रेस्ट कर लो, बाद में देख लीजिए क्लास, ठीक है। आज ये मैराथन क्लास है डिस्टेंस एंड डायरेक्शन की, आज के बाद डिस्टेंस एंड डायरेक्शन दिखना नहीं चाहिए आप लोगों को। चलिए जल्दी से बताइए सही आंसर क्या होगा।
Option A, option B, option C या फिर ऑप्शन नंबर डी। चलिए बच्चे कह रहे हैं सी। सी क्या है ये? चलिए देखते हैं क्या है, मुझे पता नहीं है। भोपाल बेंगलुरु के ठीक उत्तर में। देखो बेंगलुरु की बात करी जाए तो कहां पर है, तो नीचे की तरफ आओगे तो यहाँ है बेंगलुरु, और भोपाल जो है इसके ठीक ऊपर की तरफ। तो देखो क्या बोल रहा है, भोपाल ये है ये, और बेंगलुरु ये। तो भोपाल बेंगलुरु के ठीक उत्तर में, बिल्कुल ठीक बोला है, ये उत्तर की तरफ ही तो है। आगे बोल रहा है गांधीनगर भोपाल के ठीक पश्चिम में है, तो भोपाल के पश्चिम में यानी कि इस तरफ, यहाँ क्या है गांधीनगर, बिल्कुल ठीक है, यहीं पर ही गांधीनगर है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और गांधीनगर के सापेक्ष बेंगलुरु की दिशा, तो गांधीनगर के सापेक्ष बेंगलुरु की दिशा आपको बतानी थी, तो यहाँ पर प्लस का साइन लगाया, ये हो गया ईस्ट, ये हो गया वेस्ट, ये हो गया नॉर्थ और ये हो गया साउथ। तो साउथ ईस्ट की तरफ है, क्योंकि इस तरफ देखो तो साउथ ईस्ट कहाँ है, ये रहा ऑप्शन नंबर थर्ड। जिस जिस बच्चे ने ऑप्शन नंबर थर्ड लगाया, जो कि सभी बच्चों ने लगाया था, बिल्कुल सही आंसर लगाया, ठीक है। जो जो ये क्वेश्चन में बोलता हुआ चल रहा है ना, केवल वो वो करते हुए चलो, अपने आप ही आंसर आपको मिल जाएगा। जैसे कि देखो क्वेश्चन में बोला गया था बेंगलुरु, बेंगलुरु कहाँ है, ये देखो यहाँ है बेंगलुरु, कर्नाटका में। इसके सापेक्ष अगर आप ऊपर जाओगे तो यहाँ है भोपाल, और यहाँ जाओगे तो यहाँ है गांधीनगर, ठीक है। तो बेंगलुरु, अब भोपाल के, बेंगलुरु के साउथ में, नॉर्थ में, नॉर्थ बोला था, कहाँ बोला था, उत्तर में, नॉर्थ में। तो बेंगलुरु के नॉर्थ में यानी कि उत्तर में क्या है, भोपाल है, बिल्कुल ठीक है। और भोपाल के पश्चिम में गांधीनगर है, बिल्कुल ठीक है। तो इस हिसाब से ये फिगर बनता है। अब यहां से बोला था कि इस तरफ से इस तरफ ये क्या है होगा, तो डायरेक्टली आपको यही फिगर हमने यहाँ बनाया। इस हिसाब से आप अपना आंसर ढूंढ सकते हो। जो ये बोल रहा हो केवल उतना करते हुए चलो, आंसर मिल जाएगा आपको, ठीक है। अगला क्वेश्चन बोला गया है कि भोपाल गांधीनगर के ठीक पूर्व में है तथा बेंगलुरु भोपाल के ठीक दक्षिण में है। बेंगलुरु के सापेक्ष गांधीनगर की दिशा है। लीजिए जल्दी से बताइए, option A, option B, option C या फिर ऑप्शन नंबर डी। कौन सा बच्चा बताएगा? भोपाल जो है वो गांधीनगर के ठीक पूर्व में है तथा बेंगलुरु भोपाल के ठीक दक्षिण में है। फटाफट बताइए, जल्दी से बताइए, फटाफट बताइए दोस्तों, फटाफट। ऑप्शन ए, बी, सी या फिर डी। एक बच्चा बोल रहा है खुशबू कुमारी की सर पता कैसे चलेगा कि कौन सा कहां पर है? तो डियर जब हम शुरू में हम राज्य पढ़ रहे थे उसी समय तो हम बता रहे थे ना आपको, या आपने पढ़ा भी था कि कौन सा राज्य किस तरफ है, शुरू में ही हमने बात करी थी। आप एक बार वीडियो को शुरू से देखिए, पहले हमने राज्य ही समझे, उसके बाद क्वेश्चन सॉल्व करें, ठीक। चलिए अब यहाँ पर बच्चे कह रहे हैं सभी के सभी सी। क्या है क्वेश्चन देखिए, बोल रहा है कि भोपाल गांधीनगर के ठीक पूर्व में। देखिए गांधीनगर यहाँ है इसके पूर्व यानी कि इस तरफ यहां पर है भोपाल, बिल्कुल ठीक है दोस्तों, मैप में देखोगे तो यही है। आगे बोल रहा था बेंगलुरु भोपाल के ठीक दक्षिण में है, तो बेंगलुरु जो है वो भोपाल के दक्षिण यानी कि नीचे तरफ है, बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और बेंगलुरु के सापेक्ष गांधीनगर की दिशा, तो बेंगलुरु के सापेक्ष यानी कि इस तरफ से इस तरफ बोला है आपसे यूं, तो यहाँ पर डायरेक्टली प्लस का साइन बनाया, ये हो गया ईस्ट, ये हो गया वेस्ट, ये हो गया नॉर्थ और ये हो गया साउथ, तो ये क्या हो गया, नॉर्थ वेस्ट हो गया। तो नॉर्थ वेस्ट कहां पर है इस हिसाब से देखोगे तो नॉर्थ वेस्ट यहाँ है, ऑप्शन नंबर थर्ड। क्वेश्चन देखो वही था, लेकिन इस बार पहले यहां से यहां पूछा था, इस बार यहां से यहां पूछा, ठीक है। देख सकते हो क्वेश्चन को उल्टा भी कर सकता है, टेंशन लेने की आप लोग को जरूरत नहीं है, ठीक। चलिए आगे चलते हैं, मैप पर समझाता हूं। देखो बोला है कि गांधी धाम जो है उसके पूर्व में भोपाल है, यहाँ है भोपाल, तो ये पूर्वी है, ये ईस्ट है, ये वेस्ट है, ये नॉर्थ है और ये साउथ है, हमने बात करी है, ठीक है। और भोपाल के दक्षिण में क्या है, तो भोपाल के दक्षिण में है बेंगलुरु, तो नीचे की तरफ जाओगे तो बेंगलुरु है। और इसके सापेक्ष गांधी धाम की नजर पूछा था इलाका, तो डायरेक्टली ये फिगर यहां पर भी बना था। तो इस तरीके से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा रहे हैं, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। सभी बच्चे समझ गए यहां तक? जल्दी से बताइए, क्वेश्चन पूरा का पूरा समझ में आ गया? कोई दिक्कत है? कोई दिक्कत है यहां तक? चलिए आगे चलते हैं। अब मुझे बताइए, जो ट्रेन वाले क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो भी आज ही करने की अगले क्लास में करने हैं? जो रेल वाले क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो आज ही करने हैं कि अगली क्लास में करने हैं? जल्दी से बताइए, क्योंकि इसमें कुछ बेसिक चीजें हैं, आपके एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो आपको पता होना चाहिए। आज ही करना है कि अगले क्लास में करना है ट्रेन वाले? अरे नो सर यस सर क्या कर रहे हो, पढ़ना है कि नहीं पढ़ना है वो बताओ ना। नो सर नेक्स्ट क्लास में, कल कल सर कल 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 अगली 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 कल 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 अगली अगली। मतलब मैप वाला क्वेश्चन बच्चों को इतना दुखी कर दिया है इनको कि सारे के सारे बच्चे कह रहे हैं अगली क्लास में ट्रेन वाला। तो ये थे दोस्तों आपके मैप से रिलेटेड क्वेश्चन जो कि 2021 और 22 में पूछे गए थे। उम्मीद करता हूं जो भी मैंने चीजें आपको बताई बिल्कुल बेसिक से बताते हुए चला था, आप सभी बच्चों को आराम से सारी की सारी चीजें समझ में आ गई होंगी। बाकी ये दोस्तों अपना टेलीग्राम चैनल है, अगर किसी बच्चे ने ज्वाइन नहीं कर रखा तो ज्वाइन कर लीजिए। यहीं पर ही आपको सारी क्लास के क्लास शुरू होने से पहले नोटिफिकेशन और साथ ही साथ में कोई अपडेट आता है तो वो, और साथ ही साथ में जो भी क्लास होता है उसका पीडीएफ, वो सारे के सारे यहीं पर ही अवेलेबल करवा दिए जाते हैं। तो ये हमारे टेलीग्राम की आईडी है DK gupta double one double two. नाम अपने टेलीग्राम का वही है जो अपने चैनल का नाम है DK Gupta online videos for government exam. नीचे मैंने इसका लिंक दे रखा है, लिंक पर भी क्लिक करके डायरेक्टली इस पे आ सकते हो। यहाँ पर आपको सारी क्लास के अपडेशन, और नोटिफिकेशन और पीडीएफ वगैरह मिल जाते हैं। ठीक, तो चलिए दोस्तों, ये थी आपकी अपनी पूरी की पूरी कक्षा। कैसी लगी नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखकर बताइएगा। तो आज के लिए अभी के लिए बस इतना ही, बाकी जब नेक्स्ट टॉपिक में मिलेंगे तो बचे हुए टॉपिक को कवर करने का प्रयास करेंगे। ओके, तो जब तक के लिए सभी बच्चों को धन्यवाद।